जय हिंद साथियों, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन है पैरामाउंट लाइव पे। उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत ही मजे में होंगे। तो जितने भी मेरे प्यारे प्यारे से बंधु लाइव जुड़ते जा रहे हैं my dear, comment section में एक बार हम सब करते चलो अगर आवाज वगैरह सब कुछ ओके है, मुझे सही से सुन पा रहे हो, सही से देख पा रहे हो, तो कमेंट सेक्शन में सबका जवाब आ जाना चाहिए कि सर जी सब कुछ ओके है, ताकि मैं सेटिस्फाई हो सकूं कि आप सभी कंफर्टेबल जोन में है my dear, सही से आवाज आ रही है, सही से देख पा रहे हैं। ताकि ये इसलिए पूछ रहा हूं कि अभी स्टूडियो में मैं अकेला हूं, टेक्निकली भी खुद ही संभालना है, पढ़ाना भी खुद ही है, तो सामने स्क्रीन पे देख के सारी चीजें कंफर्टेबल हो जाऊं my dear. जितने भी भाई बहन फिलहाल इस लाइव सेशन में जुड़ते जा रहे हैं, आप सभी का प्यार आशीर्वाद स्वीकार है और मेरे तरफ से भी आप सभी के लिए बहुत सारा प्यार आशीर्वाद है, इसे स्वीकार कीजिए और अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं प्यार जी। हिमांशु शर्मा जी, अंजलि, अनुज प्रजापति, अंजलि, आशीष सिंह राजपूत, सभी का प्रेम आशीर्वाद स्वीकार है my dear. जैसा कि मैं आप सभी से अक्सर कहता हूं कि सिर्फ कॉन्सेप्ट पढ़ लेना बहुत बड़ी बात नहीं है प्यारे। कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद इसे एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन पे कैसे अप्लाई करना है my dear, तो इस चीजों को समझते हैं। अक्सर एक बात याद रखना, चाहे आप किसी भी सर जी से पढ़ रहे हो, क्लास नोट्स को उनके फॉलो करो, उनके क्लास नोट्स को 50 बार लगा जाओ, चाहे मॉक टेस्ट लगा रहे हो या एग्जाम में बैठ रहे हो, आप डेफिनेटली अगर अपने क्लास नोट्स पे काम किए हो my dear और प्रैक्टिस बार बार प्रैक्टिस कर रहे हो, फ्रीक्वेंटली प्रैक्टिस होनी चाहिए। आप जिस दिन मॉक टेस्ट दे रहे होंगे या एग्जाम सेंटर में बैठेंगे, अपने आप को बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल फील कर रहे होंगे प्यारे। तो अगर सब कुछ ओके है my dear, तो अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं प्यारे। आज सीजीएल मेंस 2022 का जो पेपर हुआ था 3 मार्च को, 3 मार्च का जो मेंस का पेपर हुआ था, आज उसके पेपर को हम डिस्कस करेंगे और हम ये देखेंगे कि क्या क्वेश्चन आपके क्लास नोट से आया हुआ है कि नहीं। तो ओके करें my dear, कहानी को आगे बढ़ाएं। एक बार थम्स अप करते चलिए सभी बच्चे। चलिए वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों का यहाँ पे थम्स अप आ गया है और हमारे बहुत सारे विद्यार्थी my dear अभी लाइव जुड़ते जा रहे हैं प्यारे। तो अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं और पहला सवाल आज के लेक्चर का बड़ा ही शानदार सा सवाल है, boat and stream. Boat and stream आपने पढ़ा है क्या? टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस का सवाल है my dear. Time speed and distance का क्वेश्चन है। सवाल कहता है कि a boat covers 35 kilometre down stream in 2 hours, मतलब कि एक नाव 35 किलोमीटर की दूरी डाउन स्ट्रीम में कवर करता है तो उसे 2 घंटे का समय लगता है। क्लियर है? और वही दूरी, वही 35 किलोमीटर की दूरी अगर अप स्ट्रीम में कवर करता है तो उसे 7 घंटे का समय लगता है प्यारे। आपसे सवाल पूछता है my dear की बताइए बताइए कि उस बोट की चाल क्या है शांत धारा में। मतलब कि my dear शांत धारा में, स्टील वाटर में उस बोट की स्पीड क्या है? है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे सके? है प्यारे कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे सके? My dear मैं आप सभी के जवाब के इंतजार में हूं, फिर उसके बाद मैं इस सवाल का सॉल्यूशन तो बताऊंगा ही प्यारे जी। है मेरा कोई ऐसा हीरो जो इस सवाल का सही उत्तर दे सकता है? अगर इतनी सी कहानी की समझ हो my dear तो इस सवाल का जवाब दीजिए, फिर अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। प्यारे जरा गौर से देखो, आप जानते हैं, आप जानते हैं my dear की थोड़ी देर के लिए मैं मान लेता हूं भाई कि ये बोट की धारा, बोट की स्पीड है, क्या है बोट की स्पीड मैं मान लेता हूं आपके समझने के लिए कि x है, और स्टिल वाटर की स्पीड क्या है? स्टिल वाटर की स्पीड my dear y है प्यारे। क्लियर? अगर इतनी सी बात की समझ है प्यारे, अगर बोट की स्पीड आप x मानते हैं और स्टिल वाटर की स्पीड y मानते हैं, तो जब आप, जब आप डाउन स्ट्रीम में कवर करेंगे डिस्टेंस, जब आप डाउन स्ट्रीम में डिस्टेंस कवर करेंगे my dear तो x प्लस वाई होगा, और जब अप स्ट्रीम में डिस्टेंस कवर करेंगे तो x माइनस वाई होगा। क्लियर है इतनी सी बात? अगर ये बात समझ पाए तो टोटल डिस्टेंस कितना है डाउन स्ट्रीम में 35 किलोमीटर, और कितनी देर में दूरी कवर कर रहे हो? दो घंटे में। क्या इस बात की समझ है प्यारे? क्या इस बात की समझ है my dear? Kilometre per hour आपकी स्पीड हो जाएगी। अब मेरी बातों को ध्यान से समझिएगा, डाउन अप स्ट्रीम में क्या होगा? टोटल डिस्टेंस कितनी है? 35 किलोमीटर, आप इसको कवर कर रहे हैं सात के सात घंटे में, तो आपकी स्पीड क्या हो जाएगी? 35 बाई सेवन होगी। ये छोटी सी बात की समझ होनी चाहिए प्यारे। अब मेरी बातों को ध्यान से सुनना, जब भी कभी ऐसा कंडीशन आ जाए और आपको x की वैल्यू निकालनी हो प्यारे, तो 2x की वैल्यू क्या होगा, इसको ऐड कर लेंगे, यानी कि 35 बाई टू प्लस में 35 बाई सेवन। X की वैल्यू आपको बोट की स्पीड बतानी है, आपको क्या बोट की स्पीड बतानी है प्यारे, यानी कि दोनों को ऐड करके 2 से डिवाइड कर देंगे my dear. Add करने का तजुर्बा होगा, 35 कॉमन ले लेंगे, 35 मल्टीप्लाई नाइन बाई फोर्टीन होगा और 2 से इसको डिवाइड कर देंगे। काटने का तजुर्बा बेहतरीन होना चाहिए my dear. 7 का टेबल याद हो तो 5 बार में और ये 4 बार में कट जाएगा, यानी कि 45 बाई फोर आएगा। 4 से इसे काटेंगे तो 11 और 1 बचेगा, यानी 11.25 इस सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? कितने बच्चों को समझ में आई कहानी? बोट एंड स्ट्रीम अगर आप क्लास में पढ़े हो, यहां तक कि मैं ये वाली बात भी सिर्फ आपके समझाने के लिए लिखा हूं प्यारे। जब अप स्ट्रीम, जब अप स्ट्रीम में जाते हैं तो धारा आपके प्रतिकूल होती है, यानी कि स्पीड कम हो जाएगा, रिलेटिव स्पीड कम हो जाएगा। जब डाउन स्ट्रीम में जाते हैं तो धारा आपके अनुकूल होती है, रिलेटिव स्पीड बढ़ जाएगा my dear. क्या इतनी सी बात समझ पाए? एक बार कमेंट सेक्शन में जरा बता दीजिए कि अगर आप समझ पाए हो my dear तो कहानी को आगे बढ़ा दूं।
जल्दी से एक बार कमेंट में बता देंगे प्यारे, क्या कंफर्टेबल है my dear यहां तक? अगर यहां तक कंफर्टेबल है प्यारे तो अगले सवाल को देखेंगे। ये सवाल कंपाउंड इंटरेस्ट का है प्यारे, ये सीजीएल मेंस का पेपर हम सॉल्व कर रहे हैं my dear. Paper solve करने से क्या होता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है। आप क्लास में क्या चीज पढ़ रहे हो और डायरेक्ट उसी से अगर सवाल आ जाए तो बताएंगे क्या आपका कॉन्फिडेंस डेवलप होगा कि नहीं होगा। Naman Sharma ji very good my dear, तो आप बस जानदार जबरदस्त जिंदाबाद। यह एक सवाल आपके कंपाउंड इंटरेस्ट का है और मैं चाहूंगा कि आप इस सवाल का सही उत्तर दें। सवाल क्या कहता है, what is the compound interest on a sum of 25,000, 25,000 रुपए पे 12% के हिसाब से कंपाउंड इंटरेस्ट क्या होगा। 25,000 रुपया है प्यारे। My dear एक बात ध्यान रखिएगा, 12% का मतलब, 12% का मतलब हम क्या कह सकते हैं, बारह बटे में सौ कह सकते हैं, बारह बटे में सौ कह सकते हैं। काटने का तजुर्बा हो तो 4 के पहाड़े से 3 बार में, ये 25 बार में कटेगा। यानी कि जब भी कभी 12% की वैल्यू आप यूज करेंगे तो आप क्या लिखेंगे, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव लिखेंगे। क्या लिखेंगे, थ्री बाई ट्वेंटी फाइव। आप अगर मेरे से कभी कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़े हैं तो मैंने सिखाया था कि जब कंपाउंड इंटरेस्ट के परसेंटेज का रेशियो लिखेंगे तो ध्यान रहना चाहिए हम क्या लिखेंगे, अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो लिखते हैं। क्या, अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो। तो सवाल कहता है कि 25,000 रुपए प्रिंसिपल अमाउंट है, तीन साल बाद, तीन साल बाद कंपाउंड इंटरेस्ट क्या निकालना है my dear. तो भैया एक साल में 25 से 28 रुपया होगा। कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब सक्सेसिव इंक्रीजमेंट होता है। अगले साल फिर 25 से 28 हो जाएगा आपका रुपया, और अगले साल फिर 25 से 28 होगा। क्या अगर इतनी सी बात समझ पाए my dear तो मैं कह सकता हूं 28 गुणे में 28 सात सौ चौरासी, और सात सौ चौरासी गुणे में 28 फिर क्या होगा, इक्कीस हजार नौ सौ बावन होगा, इक्कीस हजार नौ सौ बावन होगा my dear. समझ पा रहे हैं इस बात को? इक्कीस हजार नौ सौ बावन बटे में पच्चीस गुणे में पच्चीस, छह सौ पच्चीस गुणे में पच्चीस, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस होगा, पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस होगा। आपने अभी क्या लिखा है, कंपाउंड इंटरेस्ट का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट था उससे कंपाउंडेड, कंपाउंडेड रेशियो लिखा है my dear. मतलब कि इतनी सी बात समझ जाइए कि भाई आप जो लिख रहे हो अमाउंट और प्रिंसिपल का रेशियो लिख रहे हैं। मतलब आपका प्रिंसिपल अगर 15,625 है तो ये पैसा अमाउंट बनेगा कितना होगा, 21,952 होगा। क्लियर है? ये पैसा इक्कीस हजार नौ सौ बावन हो जाएगा my dear. मैं आप सभी से पूछना चाहता हूं कि अगर पंद्रह हजार छह सौ पच्चीस इक्कीस हजार नौ सौ बावन बनेगा तो कितने रुपए का इंटरेस्ट मिला, कितने रुपए का इंटरेस्ट मिला? तो my dear 12 में से 5 घटाओगे 7 होगा। क्लियर है? 4 में से 2 घटाओगे 2 होगा और 9 में से 6 घटाओगे छह हजार तीन सौ सत्ताईस रुपया आपका इंटरेस्ट बनेगा। तो जिसकी वैल्यू चाहिए उसके रेशियो को ऊपर रखेंगे और जिसकी वैल्यू गिवन है पच्चीस हजार रुपया गिवन है, ये आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, तो प्रिंसिपल के रेशियो को नीचे रखेंगे my dear. Principal आपका क्या था, पच्चीस गुणे में पच्चीस गुणे में पच्चीस था प्यारे, पच्चीस गुणे में पच्चीस गुणे में पच्चीस था। मेरी बातों को ध्यान से सुनना। अब देखो एग्जाम में थोड़े कैलकुलेटिव सवाल तो आ रहे हैं, कैलकुलेशन आपको फास्ट रखना है। पच्चीस से काटोगे एक बार में कट जाएगा, पच्चीस से सौ चार बार में कटेगा। अब my dear ऊपर क्या बच गया चालीस और नीचे बचा पच्चीस। अगर तजुर्बा बेहतरीन हो, कैलकुलेशन करने का तजुर्बा हो, तो पच्चीस गुणे में चार सौ हो जाएगा, नीचे चार से मल्टीप्लाई किए हो तो ऊपर भी कर दो, फोर फोर जा सिक्सटीन और यहाँ पे सात, यूनिट डिजिट टू आएगा, लेकिन नीचे सौ बनाए हो तो टू के बाद टू से पहले टू से पहले एक डेसिमल आएगा। ए ऑप्शन आपके सवाल का सही उत्तर हो। क्लियर है? तो आपके समझ में ये बात आनी चाहिए कि ये वाली बात आपको क्लास में इस पे अच्छी कमांड होनी चाहिए प्यारे। क्लास में अगर आपने ये वाली बात सीखा है तो एग्जाम हॉल में इस पे समय व्यतीत नहीं करना है my dear. क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? एग्जाम हॉल में इस पे समय व्यतीत नहीं करना है। वो तो मेरा समझाने का काम था इसलिए मैंने समझाया, आपको डायरेक्ट इस वाले लाइन पे काम करना है और इस लाइन पे काम करना है। क्लियर है? एक बार कमेंट सेक्शन में जवाब देंगे प्यारे, अगर सभी बच्चे कंफर्टेबल है my dear. ये कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन है और इतनी सी बात ध्यान रखेंगे, थोड़ा सा कैलकुलेटिव होगा, जोड़ घटाओ गुणा भाग को डेली प्रैक्टिस में रखना है प्यारे, इसीलिए तो ये प्रैक्टिस सेशन चला रहा हूं प्यारे। Naman Sharma ji, Anjali, yes, Ashish Singh Rajput my dear, अगर कंफर्टेबल है प्यारे तो एक बार कमेंट सेक्शन में जवाब देते चलो ना, ताकि मैं आगे बढ़ा दूं और अगले सवाल को देखते हैं जी। Very good Naman ji, very good Ashish Singh Rajput, Anjali, Laddu Gopal ji, Radha Krishan ji, Radha Krishan ji, Radhe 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 Radhe. बड़ा ही खूबसूरत सा सवाल है, अलजेब्रा का क्वेश्चन है। जिस बच्चे के पास इस बात की समझ होगी वो तो जवाब दे जाएगा, और जिसके पास समझ नहीं होगी उसकी नानी याद आ जाएगी इस सवाल में। My dear, मतलब कि हालत खराब हो जाएगा। हिंदी में मुहावरा समझते हो ना, नानी याद आ जाना मतलब कि बहुत ज्यादा हालत खराब होना। प्यारे, मैं आप सभी से जानना चाहता हूं, याद करो बचपन के वो दिन जब कभी आपको एलसीएम सिखाया गया था। याद करो अपने बचपन के वो दिन जब कभी आपको एलसीएम सिखाया गया था। My dear, मैं थोड़ी देर के लिए, तब तक जिस बच्चे से बनना है वो इसका आंसर देंगे, मैं कुछ एक बात सिखाना चाहता हूं जी। मजुपुरिया, जय श्री राम सर, जय श्री राम my dear, सभी का स्वागत अभिनंदन है जितने भी बच्चे देर से लाइव जुड़ रहे हैं। प्यारे, मैं एक छोटी सी बात समझाना चाहता हूं, जिस बच्चे को इसका सॉल्यूशन पता है वो सॉल्व करेंगे, अगर नहीं पता है तो सीखने की कोशिश करेंगे प्यारे। अगर सॉल्यूशन नहीं पता है तो सीखने की कोशिश करेंगे। छोटी सी बात मैं आप लोगों से जानना चाहता हूं, एक छोटी सी बात मैं जानना चाहता हूं कि बचपन में क्या आपने ऐसे एलसीएम निकाला है? प्राइम फैक्टराइजेशन करके आपने एलसीएम निकाला है my dear? ये बताएंगे ना। आठ और बारह का एलसीएम निकाला है? तो प्यारे मेरी बातों को ध्यान से सुनना, आपके मैडम ने सिखाया होगा कि आठ के फैक्टर्स लिखेंगे, दो गुणे में दो गुणे में दो लिखेंगे प्यारे। ये आठ के फैक्टर्स लिख रहे हैं आप, ये क्या लिख रहे हैं? आठ के फैक्टर्स लिख रहे हैं। एलसीएम निकालने के कई सारे तरीके हैं, इसको प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड कहते हैं। और बारह के क्या दो गुणे में दो गुणे में तीन होगा? क्लियर है ना? बारह के फैक्टर्स क्या होंगे? दो गुणे में दो गुणे में तीन होगा। प्राइम फैक्टर है ये, क्या है? प्राइम फैक्टर है। समझिएगा my dear, अगर इस बात की समझ हो जाएगी तो इस सवाल का धुआं उड़ा देंगे आप। क्लियर है ना? अच्छा जी, मेरी बातों को सुनना प्यारे, देखेंगे इसमें से कॉमन टर्म निकाल लेंगे, दो आ गया, इसका कॉमन टर्म निकाल लेंगे, दो आ गया, और दोनों में जिसका पेयर ना बने उसको भी लिखेंगे, दो गुणे में तीन आ गया my dear. इस सभी को मल्टीप्लाई कर देंगे प्यारे, इन सभी का मल्टीप्लाई कर देंगे तो चौबीस आएगा। जरा गौर से बताइए, आठ और बारह का एलसीएम चौबीस होगा कि नहीं होगा? तो ये बचपन वाली बात मैंने इसलिए सिखाया, ये बचपन वाली बात मैंने इसलिए सिखाया कि यहां से एक कॉन्सेप्ट डेवलप होगा। देखिए, अगर मैं आपसे डायरेक्ट पूछ दूं कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन और इस वाले क्वाड्रेटिक इक्वेशन का आप मुझे एलसीएम बताओ तो नहीं निकलेगा। आप में से एक बच्चे का जवाब आया, भगवान जाने आपने कैसे जवाब दिया my dear जी, नहीं निकलेगा। लेकिन अगर आपके पास इस बात की समझ है प्यारे, आपके पास इस बात की समझ है कि हम क्या कर सकते हैं, फैक्टर्स लिख लेंगे पहले, फैक्टर्स में से जो दोनों का कॉमन होगा उसको भी लिखेंगे और जो नॉन कॉमन टर्म है उसको भी लिखेंगे। क्या एक बार कमेंट सेक्शन में बताएंगे my dear, इस बात की समझ आई क्या? इस बात को समझ पाए प्यारे? एक बार लिखो ना। निधि चौहान कहती हैं ये आंसर है, वेरी गुड। क्या अगर आप इस बात को समझ पाए हो my dear तो आगे बढ़ाऊं कहानी को। अगर प्यारे आप सभी इस बात को समझ पाए तो मैं कहता हूं कि इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फैक्टर लिख के बताओ, इस क्वाड्रेटिक का फैक्टर लिख के बताओ। अब बहुत से बच्चों को फैक्टर लिखने नहीं आ रहा होगा, थोड़ी देर के लिए मैं डायरेक्ट पहले इसका फैक्टर लिख देता हूं, उसके बाद मैं समझाऊंगा कि ये फैक्टर कैसे निकाला। इस वाले क्वाड्रेटिक इक्वेशन का फैक्टर मैं लिखता हूं, क्या होगा, x minus x minus three into में x minus five होगा। क्लियर है ना? और इस वाले क्वाड्रेटिक का फैक्टर क्या होगा, x minus three into में x माइनस टू होगा। क्लियर माय डियर? तो माय डियर अभी मैंने समझाया कि इसके दोनों फैक्टर्स में से कॉमन फैक्टर उठाओ, तो x माइनस थ्री इसमें भी, x माइनस थ्री इसमें भी है, तो हम क्या लिखेंगे, x माइनस थ्री लिख लेंगे। फिर नॉन कॉमन टर्म उठाओ, x माइनस फाइव हो जाएगा। फिर इसका नॉन कॉमन टर्म उठाओ, x माइनस टू। जरा तमीज में अगर इसको लिखोगे तो कैसे लिखोगे, x माइनस टू इंटू में x माइनस थ्री इंटू में x माइनस फाइव लिखेंगे। प्यारे जरा गौर से देखो तो पहला ही तो आंसर है आपका, पहला ही आंसर है ना। तो माय डियर इस सवाल को सॉल्व करने का बस इतना ही टाइम होना चाहिए था। और जिस बच्चे के पास समझ है वो तो डायरेक्ट लिख देगा, वो डायरेक्ट फैक्टर तोड़ेगा। इसी एक लाइन में आंसर है तो आप ये आंसर बता देंगे। प्यारे ये वाली बात तो मैंने समझाने के लिए बोला ना माय डियर, ये कहानी तो मैंने समझाने के लिए किया ना। एक बार कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या सभी बच्चे कंफर्टेबल है माय डियर? कमेंट सेक्शन में बताओगे प्यारे क्या सभी बच्चे कंफर्टेबल हो? फिर मैं ये सिखाऊंगा, ये सिखाऊंगा कि ये फैक्टर्स कैसे निकलता है। क्लियर है ना? ये सिखाऊंगा कि फैक्टर्स कैसे निकलता है प्यारे। तो अगर इस बात की समझ होती, अगर इस बात की समझ होती माय डियर, क्लियर है ना, तो प्यारे आप डायरेक्ट एक लाइन में बोल देते कि क्या होगा, x माइनस टू इंटू में x माइनस थ्री इंटू में x माइनस फाइव होगा। क्लियर है प्यारे? चलिए बहुत शानदार, लाजवाब, जबरदस्त, जिंदाबाद माय डियर। अब आओ प्यारे देखिए, मैंने बोला कि किसी भी क्वाड्रेटिक का फैक्टर्स निकालना कैसे है, तो माय डियर मेरी बातों को सुनना प्यारे मेरे भाई, ध्यान देना माय डियर। अपने पास एक क्वाड्रेटिक है x square minus eight x plus में फिफ्टी। प्यारे क्वाड्रेटिक सॉल्व करने आता है, इसको कई सारे तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं, खूब प्रेम से सीखने की कोशिश करना। X square minus eight x plus fifteen है, एक तरीका होगा कि आप इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे कहीं रफ में जाके, प्राइम फैक्टराइजेशन, उसके बाद इसके फैक्टर्स को, इसके फैक्टर्स को जोड़ के या घटा के आप बीच वाला लाने की कोशिश करेंगे, ये आपने सीखा होगा। लेकिन मैं कहता हूं प्राइम फैक्टराइजेशन करना वो बचपन का तरीका है प्यारे, अब तो बचपन का कुछ नहीं है तुम्हारे पास, ना बचपन की यादें, ना बचपन की कुछ, कुछ भी नहीं है। अब मेरी बातों को सुनना, मेरे कहने का मतलब है कि जोड़ के लाना है या घटा के लाना है, बीच वाला टर्म वो ये बात डिस्कस कर देगा, ये क्लियर कर देगा। अगर प्लस का साइन है मतलब कि जोड़ के लाना है। अब देखिए ना, पंद्रह के दो ऐसे फैक्टर ढूंढो जिसको जोड़ने पे आठ बन जाए, तो पांच और तीन है, लेकिन माइनस का आठ बनाना है तो माइनस पांच माइनस थ्री, यानी कि x माइनस पांच और x माइनस थ्री इसके फैक्टर हो जाएंगे, x माइनस पांच और x माइनस थ्री इसके फैक्टर हो जाएंगे। उसी तरह से प्यारे, उसी तरह से हमारा जो दूसरा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है x square minus six x हाँ भाई sorry x square minus five x plus में सिक्स है। प्यारे जोड़ के या घटा के लाना है तो जोड़ के लाना है। इसके दो ऐसे फैक्टर तोड़ो ना, दो ऐसे फैक्टर तोड़ो, एक है तीन एक है टू। My dear minus का पांच लाना है, माइनस का तीन माइनस का दो, यानी कि एक्स माइनस तीन और एक्स माइनस दो इस सवाल के फैक्टर। तो एक इनके कॉमन वाला उठाएंगे, एक इनके नॉन कॉमन टर्म उठाएंगे, एक इसके नॉन कॉमन टर्म उठाएंगे, आपके सवाल का सही उत्तर आ जाता। क्लियर है? मतलब ये इस बात को क्लियर कर देगा। उम्मीद करता हूं सारे बच्चे कंफर्टेबल हैं। तो ये सीजीएल मेंस का आया हुआ क्वेश्चन है प्यारे। अगर उन छोटी छोटी बातों की समझ होती my dear, अगर उन छोटी छोटी बातों की समझ होती तो क्या इस सवाल में, क्या इस सवाल में मेरी कोई आवश्यकता थी? क्या इस सवाल में आपको पेन उठाने की आवश्यकता होती प्यारे? बताएंगे my dear. Comfortable होना, आगे बढ़ाऊं? अगर कंफर्टेबल है my dear तो अगले सवाल का सही उत्तर देंगे। एक बात बताना जरा, प्रॉफिट लॉस कितने बच्चों ने मेरे से पढ़ा है? मेरे से कितने बच्चों ने प्रॉफिट लॉस पढ़ा है, जरा एक बार कमेंट में बताइए। यानी कि पूछने का मतलब है कि आप में से कितने ऐसे बच्चे जिनके बैच में मैंने प्रॉफिट लॉस पढ़ा है, जल्दी से एक बार कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे। और मैं आपसे ईमानदारी से पूछना चाहता हूं कि दिल पे हाथ रख के बोलना कि क्या एक सवाल आपके क्लास नोट्स का है कि नहीं है? क्या ये सवाल आपके क्लास नोट्स का है कि नहीं? और सवाल कब आया है? तो सीजीएल 2022 का जो मेंस हुआ था अपने इसी साल होली के आसपास, 3 मार्च का शिफ्ट है, 3 मार्च वाला शिफ्ट है ये। ईमानदारी से बताओ कितने बच्चों को मैंने प्रॉफिट लॉस पढ़ाया है? जी कमेंट कीजिए ना एक बार। जी लड्डू गोपाल जी बताएंगे प्यारे, क्या ये सवाल तुम्हारे क्लास नोट्स में था? आप, आप अपना बैच कोड बताइए। अब मेरी बातों को सुनना प्यारे, इस सवाल को एक बार, इस सवाल को एक बार आप लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, उसके बाद मैं बताऊंगा, उसके बाद मैं बताऊंगा my dear. तो क्या ये सवाल आपके क्लास नोट्स का है कि नहीं है? जी का देखिए, ये वो बच्चे हैं जिनके बैच में मैं अरिथमेटिक पढ़ाया हूं प्यारे। मतलब कि मैं अक्सर कहता हूं ना, सिर्फ अपने क्लास नोट्स को रिवाइज करो my dear, जितने फ्रीक्वेंटली हो सकता है, जितनी ज्यादा बार हो सकता है आप अपने क्लास नोट्स को रिवाइज कीजिए my dear, इससे ज्यादा कुछ नहीं। आपको वो कंटेंट हम प्रोवाइड कर रहे हैं जो डायरेक्ट आपके क्लास से सवाल आएगा। क्लियर है ना? चलिए प्यारे, इस सवाल का उत्तर देंगे जितने बच्चे पढ़ रखे हैं। देखो my dear, prelims तो छोड़ो, मेंस के सवाल तुम सॉल्व कर रहे हो, कॉन्फिडेंस तुम्हारा यहां से यहां पहुंच गया होगा। हाँ जी बताएंगे, क्या तुम्हारा कॉन्फिडेंस यहां से यहां पहुंचा कि नहीं पहुंचा प्यारे? चलिए जल्दी बताओ ना यार, तुम्हारे जवाब के इंतजार में हूं प्यारे, जल्दी बताओ या मैं सॉल्व कराऊं?
जो बच्चे नहीं पढ़े प्रॉफिट एंड लॉस मेरे से, अगर किसी बच्चे को कंप्लीट मैथ्स पढ़ना हो प्यारे, तो आप हमारे पैरामाउंट लाइव ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। गूगल प्ले स्टोर से पैरामाउंट लाइव ऐप डाउनलोड करना है और वहां से आप बैच परचेज करके मैथ्स का कंप्लीट मैथ्स पढ़ सकते हैं। अरिथमेटिक प्लस एडवांस आप पढ़ सकते हैं। जी आशीष सिंह राजपूत जी क्या बात करते हैं यार, तुम्हारे लिए ही तो हम आए हैं फिर, है ना। आइए ना एप्लीकेशन पे, आपका स्वागत है my dear. चलिए अब मैं समझाता हूं, आप लोग ध्यान देंगे। कार्तिक चौहान का सही उत्तर 3600 बिल्कुल लाजवाब है प्यारे। एकदम कंसंट्रेशन बनाए रखना, एकदम कंसंट्रेशन बना के रहना माई टॉपर्स। ध्यान से सुनो, जितने भी मेरे चैंपियन फिलहाल इस लाइव सेशन में है, देखिए the cost of 3 KG of rice is one twenty, one eighty, एक सौ अस्सी रुपया किसका कीमत है? 3 किलोग्राम चावल का कीमत है। तो 3 से अगर आप डिवाइड कर दोगे तो 1 केजी चावल की कीमत आ जाएगा। 180 रुपया किसकी कीमत है? 3 केजी चावल की। तो 1 केजी चावल की कीमत के लिए क्या 3 से डिवाइड कर दोगे? यानी कि ये वाली बात 1 केजी चावल की कीमत आ गई। अगर 1 केजी चावल की कीमत आ जाएगी तो क्या आप 8 केजी चावल की कीमत नहीं बता सकते? तो 8 से मल्टीप्लाई कर दोगे। और सवाल कहता है आपका कि जो 8 केजी चावल की कीमत है वही आपके 5 केजी दाल की कीमत है। ये पूरा कैलकुलेशन करने के बाद जो भी आएगा ये 8 केजी चावल की कीमत है। और यही अगर 5 किलो दाल के बराबर हो तो 1 केजी दाल की कीमत के लिए क्या करोगे? 5 से डिवाइड करोगे, मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई अगर ये 1 केजी दाल की कीमत है तो क्या आप 15 केजी दाल नहीं बता सकते? क्या आप 15 केजी दाल की कीमत नहीं बता सकते? 15 से मल्टीप्लाई कर दो, यानी कि ये पूरी बात अब 15 केजी दाल की कीमत के बराबर हो गया प्यारे। और जो 15 केजी दाल की कीमत है वही चीज 2 किलो चाय की कीमत के बराबर। अब ये पूरा कैलकुलेशन 2 किलो चाय की कीमत के बराबर है my dear, तो मैं अगर 2 से डिवाइड कर दूं तो 1 किलो चाय की कीमत आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी प्यारे? और अगर 1 किलो चाय की कीमत पता चल गया तो 3 किलो चाय की कीमत बता सकते हैं, 3 से मल्टीप्लाई कर दोगे 3 किलो चाय की कीमत है। सवाल कहता है जो चीज 3 किलो चाय की कीमत है ना जितनी, वही 6 किलो वॉलनट की कीमत है। अखरोट, अखरोट, वॉलनट्स मतलब अखरोट। देखिए ना, मैथ के साथ साथ आपका वोकैब भी कंप्लीट करा दूंगा, समझ पा रहे हैं ना।
जो तीन किलो चाय की कीमत है वही छह किलो अखरोट की कीमत है my dear. तो एक किलो अखरोट की कीमत के लिए क्या छह से डिवाइड कर देंगे, अब मल्टीप्लाई बाई दस करेंगे। अब जो बच्चे मेरे क्लास में सीखे थे उनका माइंड सेट था वो डायरेक्ट उड़ाते कैसे कि हमारे सर जी ने तो सिखाया है तीन केजी चावल की कीमत एक सौ अस्सी, तो एक और इवन क्लास नोट वाले क्वेश्चन में भी चावल की कीमत ही था, लेकिन उसमें ढाई केजी चावल की कीमत साढ़े बारह रुपया था। उसमें ढाई केजी चावल की कीमत साढ़े बारह रुपया था, यहां पे तीन केजी चावल की कीमत कितना है एक सौ अस्सी रुपया। तो प्यारे उसके बाद क्या है, उसके बाद वाली वैल्यू को आठ लिखे ऊपर लिखेंगे, फिर उसके बाद वाले को नीचे, फिर उसके बाद वाले को ऊपर, फिर उसके बाद वाले को नीचे, फिर बाद वाले को ऊपर और बाद वाले को नीचे। My dear क्या ये एक लाइन में सारी कहानी, ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे करते चले जाएंगे धुआं उड़ा के। काटने का तजुर्बा है ना जी, काटने का तजुर्बा तो होगा। बोलेंगे यस सर, जहां बैठे हो वहीं से बोलो यस सर my dear. तो अगर यस सर तो काटने तो आता होगा, तीन पच्चे पंद्रह, पंद्रह कट जाएगा, छह दूनी में बारह, ये पंद्रह बार में कट जाएगा, पंद्रह गुणे में आठ, एक सौ बीस गुणे में तीन, तीन सौ साठ गुणे में दस, छत्तीस सौ। इस सवाल का सही उत्तर होगा D for Devsena is correct answer for this question. Comfortable है प्यारे, एक बार कमेंट सेक्शन में जवाब देंगे। चलिए सुनीता कुमारी आपके क्लास में नहीं पढ़ा है my dear, आपका बैच कोड क्या है प्यारे? हो सकता है आपके बैच में मैं एडवांस पढ़ा रहा हूं, तो अगर आपके बैच में मैंने नहीं पढ़ाया है प्यारे, अगर आपके बैच में मैंने नहीं पढ़ाया है my dear, तो आप हमारे पैरामाउंट लाइव ऐप डाउनलोड कर लो, वहां पे कंप्लीट मैथ्स मैं ही पढ़ा रहा हूं। आज ही नया चैप्टर परसेंटेज शुरू हुआ है, आज ही नया चैप्टर मैंने परसेंटेज शुरू किया है। बताएंगे प्यारे, एक बार कमेंट सेक्शन में जवाब देना, क्या इस बात की समझ, अगर क्लास में सीखे होते तो आप दस सेकंड के अंदर इसका जवाब दे देते। क्लास में अगर सीखे होते तो दस सेकंड में जवाब देते, अगर क्लास में नहीं सीखे हो तो आपके सिखाने के लिए ऊपर दिया हूं। अगले सवाल का जवाब देने के लिए तैयार हो my champion? इतनी शिद्दत से मेहनत करो कि सीजीएल 2024 के जब रिजल्ट आए तो मुखर्जी नगर के पोस्टर बॉय बना दूं तुम्हें। इतनी शिद्दत होनी चाहिए तुम्हारी मेहनत में। क्लियर है प्यारे? तो अगले सवाल का जवाब चाहिए my dear. धुआं उड़ा दो प्यारे, धुआं। सिंपल इंटरेस्ट कितने बच्चों के बैच में पढ़ाया हूं, तुम्हारे क्लास नोट्स का क्वेश्चन है, भरोसा ना हो तो क्लास नोट्स उठा के देख लेना, डिट्टो तुम्हारे क्लास नोट्स का क्वेश्चन है प्यारे।
जी आशीष सिंह राजपूत जी जबरदस्त, वेरी गुड। सिंपल इंटरेस्ट का क्वेश्चन है प्यारे, और मैं कहता हूं इस सवाल में पांच सेकंड से ज्यादा का वक्त नहीं लगना चाहिए। पांच second is more than sufficient for this question. पांच सेकंड से ज्यादा नहीं लगना चाहिए था। इस सवाल का सही उत्तर देंगे आप लोग प्यारे, इस सवाल का सही उत्तर देंगे क्या my dear? मैं आपके जवाब का इंतजार कर रहा हूं, उसके बाद फिर हम अपना तजुर्बा दिखाएंगे अपने विद्यार्थियों के लिए, और मैं चाहूंगा कि उसके बाद मेरा हर कोई स्टूडेंट अपने आप में हीरो हो। क्लियर है प्यारे? जल्दी से इस सवाल का जवाब देंगे, बताइएगा। अजी हाँ बताओ ना my dear, बताओ प्यारे बताओ, क्या है आपका क्वेश्चन, क्या कहता है? What is the ratio of the simple interest, what is the ratio of the simple interest earned on a certain amount? My dear, किसी एक सर्टेन अमाउंट पे अर्न किया गया सिंपल इंटरेस्ट का रेशियो क्या होगा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट 21% है आठ साल और यही रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर उसी अमाउंट पे इक्कीस साल के लिए हो तो? निधि चौहान जी का सही उत्तर है ए ऑप्शन, बिल्कुल सही जवाब my dear. जिन बच्चों से नहीं बना प्यारे, समझने की कोशिश करेंगे प्यारे, आ जाओ। कार्तिक चौहान जी डी आंसर गलत है my dear, D गलत है प्यारे। मैं समझ सकता हूं कि आपने एक छोटी सी गलती करी होगी। देखिए प्यारे, सवाल कहता है कि what is the ratio of the simple interest earn on a certain amount at the rate of 21%। एक कोई प्रिंसिपल अमाउंट है, अब वो अमाउंट क्या है नहीं पता, खूब प्रेम से समझेंगे। एक कोई प्रिंसिपल अमाउंट है और वो अमाउंट क्या है नहीं पता। प्यारे सवाल कहता है इसी प्रिंसिपल अमाउंट को, इसी प्रिंसिपल अमाउंट को 21% के हिसाब से आठ साल के लिए। सिंपल इंटरेस्ट की एक बड़ी खासियत है, वो आपकी तरफ बेवफा नहीं है। जैसे आप आज किसी और के साथ, कल किसी मोनी के साथ, तो परसों किसी सोनी के साथ दिखते हो। तो सिंपल इंटरेस्ट की एक बहुत बड़ी खासियत है कि तुम्हारी तरफ बेवफा नहीं है। जैसे पहली मुलाकात में होगी वैसे पूरे जीवन रहेगी। तो अगर इक्कीस परसेंट, इक्कीस परसेंट पर रेट ऑफ इंटरेस्ट है तो पूरे साल इक्कीस परसेंट रहेगा, तो आठ साल इक्कीस इक्कीस परसेंट रहेगा, तो इक्कीस गुणे में आठ कर दूं, कोई दिक्कत? इसी अमाउंट पे, इसी अमाउंट पे और यही रेट ऑफ इंटरेस्ट, यही अमाउंट और यही रेट ऑफ इंटरेस्ट पे वो पैसा कहीं और लगा दिया जाता है, इक्कीस परसेंट अमाउंट रेट ऑफ इंटरेस्ट और इक्कीस साल के लिए लगाया जा रहा है, इक्कीस साल के लिए। तो प्यारे इसका रेशियो बताना है। ये तो आपको समझाने के लिए मैंने ऐसे लिखा। काटने काटने आता है, काटने का तजुर्बा तो खूब होगा। अब तुम समझो, अरे यार अपने ही अपनों का काटते हैं, जानते हो ना, अपने ही अपनों का काटते हैं, बोलेंगे यस सर यस सर। अब देखो ना, 21 ही 21 का काटेगा, बचेगा क्या आठ अनुपात इक्कीस। प्यारे, क्या इस सवाल के उत्तर देने में मेरी कोई आवश्यकता थी? वेरी गुड माय डियर। अरे ऑप्शन में तो आप लोग भौकाल मचा दिए हैं। क्या इस सवाल का उत्तर देने में मेरी कोई आवश्यकता थी? बताएंगे प्यारे जी, बताओ ना, कमेंट सेक्शन में जवाब दो ना माय डियर। क्या मेरी कोई आवश्यकता थी इस सवाल में? नहीं ना प्यारे, समझ पाए? देखो नहीं, मेंस का सवाल है, मेंस का सवाल है और ये आपके क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन है। मुझे तो हंसी इस बात पे आ रही कि कैसे बच्चे कर नहीं पाते हैं। मैं अभी भी कह रहा हूं सिर्फ क्लास नोट्स को रिवाइज करो, प्रैक्टिस कराने के लिए मैं हूं ना। डेली रात के आठ बजे मिलेंगे, खूब ताबड़तोड़ प्रैक्टिस करेंगे। चलिए प्यारे, अगर इतनी सी बात समझ में आई, अरे यार अभी किसके बैच में ट्रिगो पढ़ाया था, अभी किसके बैच में ट्रिगो हाल फिलहाल में, अब इतने सारे बैचेज होते हैं सुबह से शाम तक। अब आप देख रहे हो ना, आज जिनके बैच में मैं गया था पढ़ाने, देखो सुबह नौ बजे से अभी रात के ग्यारह बजे तक कंटिन्यूअसली बैच है। अब कितना ध्यान रखे कि किस बैच में अभी ट्रिगो पढ़ाया हूं। तो प्यारे, मैं चाहूंगा कि जीवन भर आप लोग मुझे ऐसे ही प्यारा आशीर्वाद देते रहें कि जिंदगी ऐसी व्यस्तता में गुजर जाए। परमजीत खत्री कहती हैं कि सी आंसर है, शाबाश निधि चौहान। माय डियर जरा बताएंगे। अच्छा, काटने का तरीका जबरदस्त है sir ji, very good Ashish Singh Rajput ji. काटने का तरीका, एक पूरा गणित जो है ना प्यारे, इस यूनिवर्स में एग्जिस्ट कर रहा है माय डियर, बस उसको रिलेट करो, अपने आप से रिलेट करो प्यारे। ये बताना क्या अपने ही अपनों का काटते हैं ना, गणित में भी वही है, अपने ही अपनों का काटेंगे प्यारे। इस सवाल का उत्तर दीजिए ना। सुनीता कुमारी कहती हैं सी ऑप्शन। प्यारे माय डियर, मेरी बातों को सुनेंगे। आप सभी को मैंने अभी ट्रिगो में पढ़ाया था cosec square theta minus cot square theta बराबर में वन, या इसी फॉर्मूले को एक और तरीके से लिखा जाता है कि माइनस का जो कॉट स्क्वायर थीटा है ये उधर अगर चला जाए तो इसी फॉर्मूले को एक और तरीके से लिखा जाएगा कि cosec square theta, cosec square theta बराबर में one plus cot square theta होता है। क्या one plus cot square theta होता है माय डियर, बताओ। तो अगर गौर से देखोगे ना तो ये भी ऑप्शन सही है, क्योंकि sine square theta plus cos square theta बराबर में वन, खूब सिखाया हूं। अच्छा, गौर से देखोगे तो ये sec square theta minus tan square theta बराबर वन, ये भी आइडेंटिटी होता है, ट्रिगो में अभी हाल फिलहाल में पढ़ाया था। और ये वाली कहानी आपकी गलत है प्यारे। तो आपसे सवाल यही पूछता है कि which of the incorrect formula from this following options, दिए गए ऑप्शन में से कौन सा फॉर्मूला गलत है प्यारे, बताएंगे my dear. क्या इसमें मेरी कोई आवश्यकता थी? आवश्यकता थी नहीं ना प्यारे। तो अगले सवाल का उत्तर देंगे। बड़ा ही लाजवाब, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। रेशियो का एक क्वेश्चन है और मैं चाहूंगा कि मेरे सभी विद्यार्थी रेशियो पढ़े हो जी। मान लेते हैं अगर आप सीजीएल मेंस में बैठे होते, सीजीएल 2022 के मेंस में बैठे होते और ऐसे सवाल आपकी नजरों के सामने होता, मैं कहता हूं 10 मिनट में काबिलियत इतनी बनाओ कि 10 मिनट में मैथ के क्वेश्चन सॉल्व करके बैठ जाओ प्यारे, 10 मिनट में जी। तो my dear मैं कहना चाहता हूं कि इस सवाल का सही उत्तर देंगे आप लोग। मैं कह रहा हूं कि 10 मिनट में काबिलियत इतनी बनाओ कि 10 मिनट में मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करके बैठना है। सीजीएल 2024 में ये लेवल होना चाहिए। वेरी गुड। आशीष सिंह राजपूत जी कहते हैं 60 135। प्यारे बहुत से बच्चों का बिल्कुल सही उत्तर है my dear. देखो ना, सवाल कहता है कि राजेश, राकेश और रमेश, राजेश, राकेश और रमेश का मार्क्स ऑब्टेन्ड का रेशियो है दो अनुपात चार अनुपात नौ है, दो अनुपात चार अनुपात नौ है। What are the marks obtained by Rakesh and Ramesh? Rakesh और रमेश कितना मार्क्स ऑब्टेन्ड करेगा इंडिविजुअली? इंडिविजुअली अगर राजेश टोटल 30 मार्क्स ऑब्टेन्ड किया हो। My dear दो रेशियो की जेन्युइन वैल्यू आपको याद होगा, जब मैं रेशियो पढ़ाता हूं तो मैं बोलता हूं रेशियो वाली वैल्यू और उसकी हकीकत वैल्यू में बड़ा अंतर है। तो दो रेशियो की जेन्युइन वैल्यू 30 है, मतलब कि 15 गुना है। तो राकेश ने कितने मार्क्स ऑब्टेन्ड किए? 15 गुना यानी कि 60 मार्क्स, और इसने कितने गुना ऑब्टेन्ड किए? 15 गुना यानी कि 135 मार्क्स। वैसे इस सवाल को मुझे सॉल्व करने की इच्छा नहीं थी, लेकिन फिर भी सॉल्व इसलिए किया कि इसमें से अभी जितने भी बच्चे देख रहे हैं, हो सकता है मेरा कोई ऐसा स्टूडेंट जो अभी अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए आया हो प्यारे, और उसको अगर मैं सॉल्व करके ना दूं तो फिर दिक्कत बढ़ जाएगी ना। तो प्यारे क्या इस सवाल में ईमानदारी से अगर, चलो ठीक है आप मेरे सामने नहीं हो, एक बार जहां बैठे हो अपने दिल पे हाथ रख के ये अपने आप से पूछना, क्या इस सवाल में गुरुजी की आवश्यकता थी? जरा बताएंगे क्या इस सवाल में गुरुजी की आवश्यकता थी my dear? नहीं ना प्यारे। तो अगले सवाल का उत्तर देने के लिए तैयार हो। किसका? सीजीएल मेंस का पेपर सॉल्व कर रहे हैं आप, सीजीएल मेंस का पेपर सॉल्व कर रहे हैं। अगला ये सवाल है, एवरेज कितने लोग पढ़े हो? एवरेज पढ़ाए हो ना? पूरे पूरे अरिथमेटिक में my dear मैं कहता हूं एक एक लाइन में सारा चैप्टर खत्म होगा। एवरेज के लिए क्या बोला था जरा बताना, एवरेज के लिए कौन सी लाइन बोला था कि my dear रामबाण है?
किसी को याद है क्या एवरेज वाली लाइन? कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा। Equal distribution among all of the members of the group, यानी कि एवरेज के लिए मैंने बोला था कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा। प्यारे, इस सवाल का सही उत्तर दो my dear, इस सवाल का सही उत्तर दो। कुछ बच्चे लिख रहे हैं कि सर जी हमारे बैच में आपने ये सारी चीजें नहीं पढ़ाया। अगर आपके बैच में नहीं पढ़ाया तो अब मैं आपके फोन में अवेलेबल हूं, अब मैं आपके फोन में अवेलेबल हूं आप सभी के हाई डिमांड पे। ये इस बात का डिमांड बच्चों का बहुत दिनों से था कि सर जी ऑनलाइन शुरू कर दो, लेकिन आपके प्यारा आशीर्वाद से सुबह से शाम तक हम ऑफलाइन में इतने बिजी रहते थे कि ऑनलाइन शुरू नहीं कर पाए। अब देखो ना, सुबह नौ बजे से रात के ग्यारह बजे तक आदमी पागल की तरह लगा पड़ा है, सिर्फ इसलिए कि संकल्प हमारा दो हज़ार चौबीस है। सीजीएल दो हज़ार चौबीस में मुखर्जी नगर के हर कोने पे, दिल्ली के हर ब्रांच में हर कोने पे सिर्फ हमारे टॉपर्स की फोटो दिखनी चाहिए। समझ पा रहे हैं ना आप लोग? वेरी गुड, शाबाश my dear. Sunita कुमारी का सही आंसर thirty two point two two my dear, जियो मेरे सिर, शाबाश, वेरी गुड। निधि चौहान जी का भी बिल्कुल सही आंसर है, आशीष सिंह राजपूत का भी बिल्कुल सही। प्यारे मेरी बातों को सुनना, देखिएगा बच्चे जो एवरेज नहीं पढ़े मेरे से, कितना आसान सा कॉन्सेप्ट है। कहता है बीस संख्याओं का औसत बत्तीस है। छोड़िए ना, संख्या से कंफ्यूज हो रहे हैं तो बीस आदमियों का औसत बत्तीस है, है ना, बीस आदमियों का औसत बत्तीस है प्यारे। बीस आदमियों का पॉकेट मनी, बीस आदमियों का pocket money, average pocket money कितना है? बीस आदमियों का एवरेज पॉकेट मनी बत्तीस है। लेकिन उसमें से दो ऐसे लोग हैं, दो ऐसे लोग हैं जिनके पॉकेट में, जिनके पॉकेट में सर्च किया गया तो उनतीस रुपया और इकतीस रुपया पाया गया। मैं जब एवरेज पढ़ाता हूं तो मैं बच्चों से कहता हूं कि प्यारे एवरेज का मतलब है कद्दू कटेगा सब में बटेगा। एवरेज का मतलब कि इस बीस के बीस लोगों के पास बत्तीस बत्तीस रुपए दिया गया, इस बीस के बीस लोगों को बत्तीस बत्तीस रुपए। देखिए सवाल तो दो चार सेकंड का है, लेकिन समझाने की जिम्मेदारी तो बनती है ना my dear. मैं जब एवरेज पढ़ाता हूं तो आप सभी को ये सिखाने की कोशिश करता हूं, कद्दू कटेगा सब में बटेगा। अगर एवरेज बत्तीस है मतलब इस बीस के बीस लोगों को दिया गया कितना, बत्तीस बत्तीस रुपया। लेकिन जब उसके पॉकेट को सर्च किया गया तो एक के पास उनतीस रुपया मिला और दूसरे के पास इकतीस रुपया मिला। अब ये दोनों ग्रुप छोड़ के चले गए, ग्रुप छोड़ के चले गए तो प्यारे इसको दिया गया था बत्तीस रुपया, यानी कि तीन रुपया ही ग्रुप वाले को छोड़ दिया और ये एक रुपया छोड़ दिया, तो कुल मिला के अब चार रुपया ग्रुप में है अभी भी।
चार रुपया ग्रुप में अभी भी है my dear, चार रुपया ग्रुप में अभी भी है। और ये चार रुपया कितने लोगों में बटेगा? कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, है ना भाई। बीस में से दो लोग चले गए प्यारे, कितने बचे हैं my dear? ये चार रुपया जो है अब अट्ठारह लोगों में बटेगा। कितने लोगों में बटेगा? अट्ठारह लोगों में बटेगा। काटने का तजुर्बा है आपके पास, काटने का तजुर्बा है ना। अट्ठारह से अगर इस चार को काटोगे तो पॉइंट टू टू आएगा। कितना? पॉइंट टू टू, यानी कि बाकी जितने भी बच्चे हैं सबको जितना जितना रुपया मिला था उसमें पॉइंट टू टू बढ़ जाएगा, तो थर्टी टू पॉइंट टू टू इस सवाल का सही उत्तर होगा। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। मतलब कि अगर ना सिखाऊं, मैं इतना मान के चलूं कि अब आपके पास नॉलेज है, अब आपके पास नॉलेज है, आपने मेरे से एवरेज पढ़ लिया, और ये सवाल अगर आपको सॉल्व करना होता तो आप कैसे करते? आप कैसे करते कि अच्छा बीस संख्याओं का एवरेज, बीस संख्याओं का एवरेज बत्तीस है जी, अच्छा ठीक है, दो ऐसी संख्या है जिसके पास उनतीस और इकतीस रुपया मिला है, तो भैया एवरेज का मतलब सबको मिला बत्तीस बत्तीस रुपया, तो इसने ग्रुप में तीन रुपया दे दिया, इसने ग्रुप में एक रुपया दे दिया, मतलब ये चार रुपया बटा कितने में, तो सब में बटेगा। भाई ये दोनों लोग बांट रहा है तो कितनों को मिलेगा? अट्ठारह को मिलेगा, क्योंकि ये दोनों ग्रुप छोड़ के भाग रहा है, तो अट्ठारह लोगों को मिलेगा। काटने का कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, सबके पास बत्तीस बत्तीस रुपया है, ये चार रुपया अट्ठारह लोगों में बट गया तो पॉइंट टू टू रुपया पूरे एवरेज में बढ़ेगा। थर्टी टू पॉइंट टू टू इस सवाल का सही उत्तर है। एक बार कमेंट सेक्शन में सभी बच्चे बताएंगे कि कितने बच्चों को हंड्रेड परसेंट कहानी क्लियर है, कितने बच्चों को हंड्रेड परसेंट कहानी क्लियर है। My dear comment section में जवाब आ जाना चाहिए, आप सभी के जवाब का बड़ी बेसब्री से इंतजार है प्यारे जी। बताएंगे my dear, comfortable होना। ये एवरेज का सवाल था, किसका? एवरेज का सवाल था प्यारे। कार्तिक चौहान जी कहते हैं वेरी गुड, परमजीत खत्री जी कहते हैं वेरी गुड, शाबाश my dear, लाजवाब, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद है जियो मेरे शेर। अच्छा, किसी के बैच में भी हाइट एंड डिस्टेंस पढ़ाए हैं जी? बताइएगा, किसी बालक के बैच में अभी हाइट एंड डिस्टेंस पढ़ाए हैं का? इस सवाल का सही उत्तर देंगे क्या my dear? इस सवाल का सही उत्तर देंगे क्या? ये सीजीएल मेंस का सीरीज चल रहा है प्यारे, अगर समझ अच्छी हो बताइए ना, ऐसे सवाल अगर आ जाएं, ऐसे सवाल अगर आ जाए आपके एग्जाम में, तो क्या दस मिनट में सारे क्वेश्चन करके बैठ जाना क्या संभव लगता है?
क्या my dear दस मिनट में सारे क्वेश्चन सॉल्व करके बैठ जाओगे कि नहीं बैठ जाओगे? प्यारे हाइट एंड डिस्टेंस का एक सवाल बड़ा खूबसूरत सा है my dear, मैं चाहूंगा कि मेरे सभी विद्यार्थी इस सवाल का सही सही उत्तर देंगे। आशीष सिंह राजपूत जी का कहना है सत्तर रूट तीन बिल्कुल सही जवाब है my dear. निधि चौहान का भी बिल्कुल सही उत्तर, कार्तिक चौहान का भी बिल्कुल सही उत्तर है प्यारे। देखो ना, very good my dear, very good. Laddu Gopal ji कहते हैं जी सर, शाबाश my dear. अब मैं समझाऊं, मैं अपने उन विद्यार्थियों के लिए समझाना चाहता हूं जिनके बैच में एडवांस नहीं पढ़ा रहा मैं, जिनके बैच में अरिथमेटिक पढ़ाया हूं प्यारे, या वो बच्चे जो पहली मुलाकात में हैं। जितने बच्चे इस चैनल पे पहली मुलाकात में होंगे प्यारे सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि डेली क्लास का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल हमारा पता ही है, मैं स्वयं Nikhil Chaudhary ज्वाइन कर लेंगे। क्लियर है? बिल्कुल पॉसिबल my dear. समझिएगा ध्यान से, सवाल कहता है the angle of elevation. Angle of elevation का मतलब नीचे से ऊपर, जैसे आप कभी गर्ल्स हॉस्टल के सामने खड़े होकर नीचे से ऊपर ताड़ रहे होते हो। एक बालक यहां खड़ा है प्यारे, एक बालक यहां खड़ा है my dear, और एक, एक गर्ल्स हॉस्टल के सामने यहां खड़ा है, यहां से अपनी बाबू को देखता है प्यारे, यहां से अपनी बाबू को देखता है। The angle of elevation, नीचे से ऊपर की तरफ देखना, angle of elevation of the top of the building of at a distance of 70 metre from its foot on a horizontal plane is found to be 60 degree. My dear, एक बच्चा है, एक बिल्डिंग है एबी, एबी बिल्डिंग के टॉप पे उसकी बाबू रहती है और वो उसके फुट पॉइंट से 70 मीटर की दूरी पे, क्योंकि हॉस्टल वालों ने पाबंदी लगा रखा है कि कोई भी लड़का 70 मीटर के आसपास नहीं भटकेगा, उसके फुट पॉइंट से 70 मीटर की दूरी पे एक लड़का खड़ा होकर अपनी बाबू को ताड़ता है 60 डिग्री के एंगल ऑफ एलिवेशन बना के my dear, 60 degree का एंगल ऑफ एलिवेशन सिखाया था प्यारे, सिखाया था my dear. मेरी बातों को सुनिएगा, क्या होगा अगर 60 डिग्री होगा तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस होगा, perpendicular upon base root three by one होगा my dear. अगर एक रेशियो की वैल्यू 70 मीटर है तो रूट थ्री रेशियो की वैल्यू सत्तर रूट तीन, ये ऑप्शन ए आपके सवाल का सही उत्तर होगा। ये फॉर आशिकी है तुम्हारी। समझ पाए प्यारे? क्या इस सवाल में कितने सेकंड का उत्तर चाहिए था बताओगे ना? जल्दी से बताओ ना, कितने सेकंड लगने चाहिए थे इस सवाल में? मेरी कोई आवश्यकता थी अगर क्लास में पढ़े हो तो? क्या ये आपके क्लास नोट्स का क्वेश्चन है कि नहीं है? याद करो वो दिन जब क्लास में सिखाता हूं, एक बच्चा गर्ल्स हॉस्टल के सामने जाके नीचे से ऊपर की तरफ ताड़ता है, ऊपर से उनकी महिला मित्र बाल को झाड़ के लॉ ऑफ इनर्शिया समझा रही होती है, बालों पे भीगे बालों पे जब तौलिया मारोगे तो बाल तो पीछे आ जाता है, पानी की बूंदें वहीं से नीचे गिरती है। समझ पा रहे हो लॉ ऑफ इनर्शिया किसे कहते हैं?
अरे वाह मेरे शेर, बाबू जरूर आएगी 60 डिग्री पर, वेरी गुड। अब देखो ना, 60 डिग्री से खड़ा होके एक लड़का ऐसे ताड़ रहा है, उधर से बाबू लॉ ऑफ इनर्शिया समझा रही है, भीगे बालों पे जा, भीगे बालों पे जब तौलिया मोटी सी लगे तो प्यारे बाल तो पीछे जाएगा, पानी की बूंदे तुम्हारे होठों पे गिरे। अब बच्चा स्वाद ले रहा है कि यह भीगे बदन तेरे पानी में आग लगाए। समझ पा रहे हो ना जी? Very good my dear, comfortable है तो अगले सवाल का जवाब देंगे क्या? बड़ा ही शानदार सा, लाजवाब, जबरदस्त, जिंदाबाद सा सर्कल अभी किसी बैच में पढ़ाया होगा, अगर लगभग एक महीने पहले मैंने किसी बैच में सर्कल पढ़ाया था प्यारे, शायद अगर याद हो, जिस टाइम मुखर्जी नगर में फायर एक्सीडेंट हुआ था, मुझे ध्यान है कि मैंने किसी बैच में डेफिनेटली सर्कल पढ़ाया है प्यारे। कहता है ABCD is a cyclic quadrilateral and BC is the diameter of that circle. The information of your question is ABCD is a cyclic quadrilateral and the BC is the diameter of that circle. If angle BCA is equal to 19 degree and angle CAD is equal to CAD is equal to 32 degree, and you will have to find the value of, you will have to find the measurement of ACD. प्यारे क्या इस सवाल का सही उत्तर देंगे? मैं कहता हूं कि 5 से 7 सेकंड का जवाब है इस सवाल का। एक भैया हमारे कहते हैं आशीष सिंह राजपूत जी, वाह सर जी आप तो शायर भी निकले। अजी ना प्यारे, सिर्फ टीचर हूं, पैशनेट टीचर हूं, दिल से मोहब्बत करता हूं अपनी प्रोफेशन से और अपने विद्यार्थियों के लिए जी जान लगा सकता हूं प्यारे। मेरा जीना मरना जिंदा रहना जगना उठना खाना पीना सब तुम्हारे लिए समर्पित, समझ पा रहे हो ना? लेकिन बस मेरा एक ही संकल्प, मैंने इस बैच का नाम संकल्प 2024 रखा है, सिर्फ अपने उन विद्यार्थियों के लिए प्यारे। एक बात याद रखना, एक बार चुनाव अगर हो जाए तो my dear ये मोदी बाबा है, अगले पंचवर्षीय योजना तक फिर तुम्हें वैकेंसी दिखाई नहीं देने वाली है। और कल ही के न्यूज़पेपर में सीईटी के बारे में आ गया है, चुनाव होने दो बस, उसके बाद सीईटी अप्लाई कर देगा, और सीईटी अगर अप्लाई कर दिया तो आपको रेलवे का सिलेबस भी पढ़ना पड़ेगा। और इवन बता दूं एक इंफॉर्मेटिव बात कि रेलवे के ग्रुप डी का जब पेपर चल रहा था तो my dear उसमें ऐसे ऐसे न्यूमेरिकल्स पूछे जा रहे थे जो जेई वाले बच्चे भी नहीं देखे थे। समझ पा रहे हो my dear? तो अगर सीईटी इंप्लीमेंट कर दिया प्यारे तो बैंकिंग का भी सिलेबस पढ़ना पड़ेगा। समझ पा रहे हो? तो जी जान लगा दो, पढ़ने से कोई मरा नहीं आज तक। कभी सुने हो कि किसी ने इतनी पढ़ाई करी कि मर गया? प्यारे नहीं मरा है my dear. तो इतनी ताबड़तोड़ मेहनत करो कि सीजीएल 2024 तुम्हारे झोली में हो। समझ पा रहे हैं my dear ji? Very good. इस सवाल का सही उत्तर चाहिए है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का उत्तर दे सके? तो मैं समझाऊं क्या, मैं समझाऊं क्या प्यारे? यहां कंसंट्रेशन बनाए रखिएगा, कंसंट्रेशन नहीं हिलना चाहिए, पहली बता रहा हूं, कंसंट्रेशन नहीं हिलना चाहिए।
कंसंट्रेशन नहीं हिलना चाहिए प्यारे। आ जाओ my dear, मेरी बातों को सुनो प्यारे। मैं आप सभी को एक बात बताना चाहता हूं, आप सभी को मैं एक बात बताना चाहता हूं कि आपके लिए अगर आप नहीं पढ़े हो सर्कल, तो आपके लिए साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल जो वर्ड है ना, थोड़ा सा नया लग रहा है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल अगर आप नहीं पढ़े तो थोड़ा सा नया लग रहा है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब होता है कि एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों वर्टेक्स, क्वाड्रिलेटरल का मतलब समझ रहे हो ना, चतुर्भुज जो चार भुजाओं से बंद आकृति हो। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब होता है कि एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके चारों वर्टेक्स सर्कल पे हो, जिसके चारों वर्टेक्स सर्कल पे हो। तो कोई बच्चा कहेगा जी सर जी आपने तो मुझे सिखाया है कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब कि चारों वर्टेक्स सर्कल पे हो, ये भी हो सकता है। लेकिन ध्यान रहे, वेरी गुड सुनीता कुमारी, बिल्कुल सही आंसर है आपका। लेकिन ध्यान रहे कि आपका सवाल कहता है कि एबीसीडी एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल तो है, but BC is the diameter of this circle. मतलब बीसी क्या है, इस सर्कल का डायमीटर होगा। बीसी क्या है, इस सर्कल का डायमीटर होगा। तो क्वाड्रिलेटरल कैसे बनाएंगे, ये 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 जरा गौर से देखिएगा, ये क्वाड्रिलेटरल आपके सामने दिख रहा है एबीसीडी, क्या इसके चारों वर्टेक्स सर्कल पे ही लाई कर रहा है? क्या इसके चारों वर्टेक्स, खूब प्यार से समझेंगे, सर्कल पे ही लाई कर रहा है my dear. तो अगर चारों वर्टेक्स सर्कल पे ही है, मतलब कि ये क्वाड्रिलेटरल कैसा होगा, साइक्लिक होगा। और सवाल कहता है कि बीसीए की वैल्यू 19 डिग्री, एंगल बीसीए, बीसीए यानी कि my dear angle BCA की वैल्यू 19 डिग्री है। क्लियर है प्यारे? और सीएडी, सीएडी की वैल्यू कितना है, 32 डिग्री। कितना है प्यारे, 32 डिग्री। क्लियर है? अब जिस बच्चे के पास अगर इस बात की समझ होती, पहले देखिए इस सवाल का सही उत्तर कितने देर में देंगे। अब सुनिए ना, अगर आपके पास साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की समझ है तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल आपने ड्रॉ किया, 19 32 लिख लिया। लेकिन मैं कहना चाहता हूं जिस बच्चे के पास इस बात की समझ है वो तो डायरेक्ट करेगा क्या कि अच्छा सर जी ये डायमीटर है तो सरकमफ्रेंस पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल 90 होना चाहिए, 19 है तो ये कितना 71 होगा, ये 71 है मतलब ये दोनों मिला के 71 होना चाहिए, ये दोनों मिला के 71 होना चाहिए, 32 है तो 39 इस सवाल का सही उत्तर होगा। बताओ प्यारे कितने बच्चों ने ऐसे ट्राई किया?
कितने बच्चों ने ऐसे ट्राई किया प्यारे? बस इतनी देर का खेल था। लेकिन ये तब होगा जब आपके पास समझ अच्छी होगी। ये तब की कहानी है जब आपके पास अच्छी समझ होगी my dear. Comfortable है ना? लेकिन मैं मानता हूं जिस बच्चे के पास समझ नहीं है तो कुछ पॉइंट अब सुनिएगा, कॉन्सेप्ट यहीं से सीखना है। मैंने एक बात क्या सिखाया कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल अगर वर्ड यूज करे, अब कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूं उन बच्चों के लिए जिनको मैं खुद सर्कल नहीं पढ़ाया हूं। तो अगर आपको कंप्लीट मैथ्स पढ़ना है तो मैं बता ही रहा हूं कि पैरामाउंट लाइव एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए और वहां पे मैथ्स का बैच ले सकते हैं। नया चैप्टर आज ही शुरू हुआ है, परसेंटेज का एक लेक्चर, वैल्यू पुट करना सिखाया हूं सिर्फ जी। जिनको फिर से समझना है समझिए, मैं फिर से समझा रहा हूं, लेकिन इस बार बहुत एक्सप्लेन करके समझाऊंगा ताकि हर किसी के दिमाग में घुस जाए। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का मतलब जब भी कभी वर्ड यूज कर दे ना साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, तो आपको एक बात समझनी है कि अगर कभी भी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल यूज कर दे तो उस क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल का सम, खूब प्रेम से समझना, उस क्वाड्रिलेटरल के अपोजिट एंगल का सम कितना होगा, 180 डिग्री। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल अगर बोल दे तो कोई जरूरी नहीं है, खूब प्रेम से सुनिएगा मेरी बातों को, अगर साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोल दे ना तो कोई जरूरी नहीं है कि वो क्वाड्रिलेटरल को हम सर्कल में ही बनाएंगे। अगर सर्कल मेंशन नहीं करेगा तो कोई जरूरी नहीं कि सर्कल में बनाएंगे, लेकिन यहां तो सर्कल मेंशन कर दिया था। लेकिन अगर साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बोल दे प्यारे, मान लेते हैं कि कोई क्वाड्रिलेटरल है, सवाल कह दिया कि ये क्वाड्रिलेटरल जो है साइक्लिक है, इसका मतलब है कि इसके अपोजिट एंगल जो है ना, वर्टेक्स अपोजिट एंगल, इस दोनों का सम 180 होगा, इस वाले दोनों का भी सम 180 होगा। क्लियर है? इस वाले का भी सम 180 होगा। इतनी सी बात, कोई भी इस दुनिया का क्वाड्रिलेटरल अगर साइक्लिक बोल दे तो उसके अपोजिट एंगल का सम 180। तो प्यारे अगर इस बात की समझ थी, अब देखिए ना, अब तो आपके पास समझ है ना, तो my dear एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। अच्छा, डायमीटर जो होता है ना सर्कल का, सरकमफेरेंस पे 90 डिग्री का एंगल बनाता है। तो इस वाले ट्रायंगल में ब्लैक कलर वाले, रेड वाले में, रेड वाले ट्रायंगल ऑब्जर्व करना, ये रेड कलर का जो ट्रायंगल बना रहा हूं ना, मैं अक्सर कहता हूं ना पूरा एडवांस मैथ ऑब्जर्वेशन का खेल है। ये रेड कलर का जो ट्रायंगल दिखा है my dear, इसमें 19 डिग्री आपका सवाल दे रखा है, और अगर डायमीटर है तो सरकमफेरेंस पे 90 बनाएगा, तो त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 होता है। ये 90 हो गया तो ये दोनों मिला के 90 होना चाहिए, ये 19 तो ये 71 हो गया, 71 हो गया। अब आइए, अब आगे समझते हैं प्यारे my dear, अब इस वाले ब्लू कलर वाले ट्रायंगल को ऑब्जर्व करें, क्योंकि आपसे सवाल ने यही पूछा था कि आप इसकी वैल्यू बताएंगे इसकी, तो प्यारे इस ब्लू कलर वाले में अब गौर से देखेंगे, अगर ये 71 है, ये 71 हो गया तो ये क्या होगा, दोनों का सम 180, दोनों का सम 180, समझ पा रहे हैं ना? तो दोनों का सम अगर 180 है तो इसको 180 माइनस 71 कर दूं, 180 माइनस 71 कर दूं, तो अगर थोड़ी बहुत जोड़ घटाव की समझ है ना, तो ये इनडायरेक्ट वे में ये कहना चाहते हैं कि इस दोनों एंगल का सम 71 होना चाहिए, इस दोनों एंगल का सम क्या होना चाहिए, 71 होना चाहिए। तो ये 32 है तो ये 39 होगा। अब बताओ ना मेरे प्यारे, कंफर्टेबल हो कि नहीं हो? देखो अब मेंस का सारा सवाल इतना आसान तो नहीं आएगा, लेकिन अगर मेरे विद्यार्थियों के पास इस बात की समझ होती तो दिल पे हाथ रख के कमेंट सेक्शन में जवाब देना कि कितने सेकंड का सवाल था। ये तो मैं आप सभी के सिखाने के लिए, हमारे विद्यार्थियों का डिमांड था कि सर जी फिर से बताओ, तब के लिए मैंने एक्सप्लेन किया। अदरवाइज ये कितने सेकंड का सवाल है जरा कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कितने सेकंड का सवाल है जरा एक बार बताना, बताओ प्यारे, my dear, my dear friend, बताओ ना, आपके जवाब के इंतजार में हूं। सुनीता कुमारी कहती हैं 5 second, very good my dear, very good. यानी कि ये 71 तो ये दोनों भी कुल मिला के 71, 32 है तो 39 होगा। चलिए समझ गए ना प्यारे? अगर समझ में आ गई हो बात तो एक बार कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए ना, फिर अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। डेली प्रैक्टिस करेंगे, डेली करेंगे practice. Very good Ashish Singh Rajput ji कहते हैं विदाउट पेन। यही उम्मीद है तुम लोगों से, यही उम्मीद है प्यारे my dear. अगले सवाल का जवाब, अरे बड़ा ही मजेदार, यूट्यूब पे कई सारे छपरियों कोई वीडियो में आपने देखा होगा, यूट्यूब पे बहुत सारे छपरिये इसको सॉल्व करते हुए दिखे होंगे, बहुत सारे छपरिये इसको सॉल्व करते हुए दिखे होंगे। मैं क्लियर है? इसका जवाब देंगे 4। वेरी गुड आशीष सिंह राजपूत जी, 4। प्यारे जब भी देखो नहीं, इसमें दो तरह के सवाल बनेंगे। एक सवाल ऐसा होगा जिसमें इनफाइनाइट का साइन दिया होगा, मतलब इंफिनिटी तक जाएगा, और एक सवाल होगा जिसमें इंफिनिटी तक नहीं जाना है, रुक जाएगा। क्लियर है नहीं? जब नंबर सिस्टम पढ़ाएंगे तब की कहानी देखेंगे। जितने बच्चे देर से लाइव जुड़ते जा रहे हो, डेली 9:30 से क्लास चलती है, आप सभी को इन्फॉर्म कर दूं। और लाइक वाइक नहीं ठोकते हो, अगर मैं ना कहूं तो नहीं ठोकोगे? बताओ ना प्यारे। जितने भी ग्राम में घूम रहे हो, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, हर ग्राम में शेयर कर देना अगर दिली इच्छा हो तो, मजा आए तो। वैसे तो तुम करोगे नहीं मुझे पता है, लेकिन कहने से बाज नहीं आना चाहिए, एक आध बार कह ही देता हूं मैं भी।
अब देखिए ना, इसमें दो तरह के सवाल बनेंगे। जब नंबर सिस्टम पढ़ाऊंगा या अलजेब्रा में भी जब लास्ट तक चलेंगे तो ये कहानी बताऊंगा। लेकिन अगर इनफाइनाइट तक चल जाए, अगर इनफाइनाइट तक चल जाए तो इस टर्म को इसके दो को प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे, चार और पांच में। इसके दो को प्राइम फैक्टर में तोड़ेंगे, चार और पांच में। अगर इनमें माइनस का साइन लगा हो तो छोटी वाली वैल्यू इसका आंसर होगा, अगर बीच में प्लस का साइन होता तो बड़ी वाली वैल्यू इसका आंसर होता। लेकिन इस सवाल का आंसर चार मेरे हीरो लोगों ने तो कमेंट सेक्शन में भौकाल मचा दिया है प्यारे। आगे बढ़ाऊं कहानी जी, बहुत शानदार, लाजवाब, बड़ा ही शानदार सा सवाल है प्यारे, रेशियो एंड प्रोपोर्शन का। रेशियो एंड प्रोपोर्शन का एक बड़ा ही मजेदार सा सवाल है। इस सवाल का सॉल्यूशन देंगे क्या आप लोग? बताइए ना जी, इसका जवाब आप लोग देंगे? हाँ जी प्यारे, बताओ। रीवा के पास, ये मैं नहीं है के, रीवा के पास, रीवा के पास, रीवा के पास कुछ मुर्गियां और कुछ बकरियां हैं। है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे सके? चलिए, बहुत शानदार, लाजवाब, जबरदस्त, जिंदाबाद, नूब गेमर्स, जवाब दो प्यारे। 74 इस सवाल का सही उत्तर है। वेरी गुड। अजी बुआ कहता है प्यारी कि इस सवाल का सही उत्तर देंगे। 74 इस सवाल का सही उत्तर है माय वेरी गुड। मैं समझाऊं, चलिए, जिन बच्चों से नहीं बना होगा प्यारे, परेशान नहीं होना है, क्या परेशान नहीं होना है। देखिए ना, रीवा के पास कुछ मुर्गियां और कुछ बकरियां हैं। If the total number of animal heads is 100, मतलब कि कुल जानवरों के सरों की संख्या 100 है। रे सब रावण थोड़ी ना है। अगर 100 सर है मतलब कि 100 जानवर है, 100 सर है मतलब कि 100 ही जानवर है प्यारे। अजी मेरी बातों को सुनिएगा, अजी प्यारे मेरी बातों को सुनिएगा। सवाल कहता है 100 सिर है मतलब कि 100 जानवर है। <laughs> रावण थोड़े है कोई जो दू दू गो सर लेके घूमेगा बकलोला। 100 गो सिर है मतलब 100 गो जानवर है। क्या हुआ जी? हम अब मान लेते हैं में से कितना मुर्गी है कितना बकरी है नहीं पता।
सौ में से मान लिए कितनी मुर्गियां हैं कितनी बकरियां हैं नहीं पता प्यारे, थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं सौ के सौ मुर्गी है, सौ के सौ मुर्गी है प्यारे, तो एक मुर्गी के कितना टांग, एक मुर्गी के कितना टांग भाई, दो गो टांग, तो टोटल दो सौ। क्लियर है प्यारे, समझ पाए my dear? अजी समझ पाए? सौ के सौ बकरी मान लेते हैं, सौ के सौ अगर बकरियां हैं, क्लियर है ना, बकरियां हैं, तो भैया एक बकरी के कितने पैर, चार, चार तो सौ के चार सौ पैर। सवाल में ना तो सौ पैर है टोटल, सवाल में ना तो सौ पैर है ना ही चार सौ पैर है, तो है कितना, थ्री सेवेंटी एट पैर है। कितना, माफ कीजिएगा, थ्री फोर्टी एट पैर है प्यारे। ये मिक्सचर और एलिगेशन का कॉन्सेप्ट है। मिक्सचर और एलिगेशन हर उस सवाल में आप अप्लाई कर सकते हैं, मिक्सचर और एलिगेशन हर उस सवाल में आप अप्लाई कर सकते हैं जहां पे दो इंडिविजुअल और एक उसकी कंबाइंड वैल्यू दी गई हो, जहां पे दो इंडिविजुअल और एक उसकी कंबाइंड वैल्यू दी गई हो प्यारे। तो my dear अगर दो सौ, दो सौ, तीन सौ अड़तालीस, चार सौ, तो बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू घटाएंगे वन फोर्टी एट आएगा। बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू घटाएंगे my dear कितना आएगा, कितना भाई, फिफ्टी टू आएगा। काटने का तजुर्बा बेहतरीन हो तो ये छब्बीस और सेवेंटी फोर आएगा। My dear कुल मिला के जानवरों की संख्या सौ हो गया, ये बकरियों की संख्या है, तो बकरियों की संख्या सेवेंटी फोर आपके सवाल का, बी फोर बकरी सेवेंटी फोर आपके सवाल का सही उत्तर है। बताओगे प्यारे, कंफर्टेबल हो? पैर दुखने लगा अब, ए यार हालत खराब हो जाती है भाई। मैं तो इसलिए इस सेशन को शुरू कर दिया कि बच्चों का बहुत डिमांड था। आप खुद बताओ ना, आप लोग बताओ, क्या आपके क्लास में कभी बैठने का मौका मिलता है? आप लोग मुझे बैठने का मौका देते हो, है ना? आप इतने इंटेलिजेंट होते हो कि कभी बैठना, बैठने का मौका ही नहीं मिलता है। हाँ जी यार, हालत खराब हो जाती है गुरु। लेकिन इतनी हालत खराब होने के बावजूद भी अगर आप नहीं पढ़ोगे, है ना, Revision नहीं करोगे my dear, तो क्या गुजरेगा मेरे दिल पे, समझ पा रहे हो ना? तो चलिए आगे बढ़ाएं कहानी को प्यारे। अगले सवाल का उत्तर देंगे, अगले सवाल का उत्तर देंगे। ये यार इस सवाल को सॉल्व करने की मेरी इच्छा नहीं हो रही है my dear. ध्यान रखना, चाहे कितनी भी हालत खराब हो जाए मेरी, डेली एक सेट लगवाएंगे तो लगवाएंगे प्यारे। एक सेट यानी कि तीस क्वेश्चन का प्रैक्टिस डेली चलेगा तो चलेगा प्यारे। समझ पा रहे हो ना? चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, संकल्प नाम रखा है इस बैच का तो रिजल्ट भी आना चाहिए। चाहे मेरे पैर सूज के फट जाए, चाहे पैर कुछ भी हो जाए, लेकिन क्लास चलती रहेगी प्यारे।
क्लियर है my dear? और इसमें मुझे आप सबके सपोर्ट की जरूरत है, मेरे इस संकल्प में आप सबके साथ की जरूरत है प्यारे। क्लियर है ना? आज मेहनत करो, सिर्फ वो दिन आपको इस सारी मेहनत का परिणाम देगा जिस दिन सीजीएल 2024 का रिजल्ट आएगा। समझ पा रहे हैं my dear? Paramjeet Khatri का कहना है सर जी 11 उत्तर, सुनीता कुमारी का कहना है 11, बिल्कुल my dear. जब डिजिटल सम पढ़ाऊंगा ना, डिजिटल सम पढ़ाऊंगा, क्या बताई देता हूं। आपके पास एक संख्या है 2 9 1 8 2 4 5। सवाल कहता है कि ये जो इतनी बड़ी संख्या है किस किस से डिवाइड है, इतनी बड़ी संख्या है किस किस से, तो 12 से अगर डिवाइड होगा तो 3 और 4 दोनों से होगा, 12 से अगर डिवाइड होगा तो 3 4 दोनों से होगा। तो 4 से डिविजिबिलिटी का रूल है कि लास्ट के 2 डिजिट कटना चाहिए, नहीं कटा तो इसका मतलब है 3 से भी नहीं कट रहा होगा। 3 से कैसे नहीं कटेगा? तो my dear मेरी बातों को सुनिएगा, डिजिटल सम आता है नहीं आता है तो खूब प्रेम से सिखाएंगे, बहुत सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करा के। देखिए ना, इसके डिजिटल सम का मतलब है कि 9 पूरा करना है, 8 1 9 हो गया, 9 हो गया, 5 4 9 हो गया, 2 2 4 हो गया, मतलब 4 रिमाइंडर बच जाएगा। अगर 9 से डिवाइड करोगे तो भी 4 रिमाइंडर बचेगा, 3 से डिवाइड करोगे तो भी 4 रिमाइंडर। तो इससे इससे नहीं कटेगा तो कटेगा किससे, 11 से कटेगा। मैंने 11 का डिविजिबिलिटी रूल अप्लाई नहीं किया, 11 का थोड़ा सा कठिन था। क्या सम प्लेस वाले को ऐड कर लो, 5 2 7 1 8 2 10 हो जाता। ऑड प्लेस वाले को ऐड कर लो, 4 8 12 9 21 होता, तो 21 माइनस 10 क्या 11 या 0 आना चाहिए, 11 का कोई मल्टीपल या 0 आना चाहिए। तो काहे के लिए 11 अप्लाई करोगे, यही देख लो ना my dear, 3 9 12 सारे कैंसिल हो गए तो बचा क्या 11। इस सवाल का सही उत्तर हो। क्लियर है, कंफर्टेबल है my dear? आगे बढ़ाऊं कहानी को, आगे बढ़ाऊं प्यारे? अजी कमेंट कर देना अगर इतनी सी समझ अच्छी हो। ए भैया एवरेज का क्वेश्चन है, और अगर एवरेज मेरे से पढ़े हो तो क्लास नोट्स उठा के देख लेना, तुम्हारे क्लास का क्वेश्चन है। अगर एवरेज मेरे से पढ़े हो प्यारे तो क्लास नोट्स उठा के देख लेना, तुम्हारे क्लास का क्वेश्चन है बाबू। ये हमारे सोना मोना आपके क्लास का क्वेश्चन है। बताओ ना इस सवाल का उत्तर दो ना। क्या हो गया?
कितने क्वेश्चन पे पहुंचे हम लोग? 18 पे, अभी 12 सवाल और हैं जी। परमजीत जी का कहना है 112। सुनीता कुमारी बिल्कुल सही आंसर है प्यारे। माय डियर मेरी बातों को सुनना, लाजवाब जबरदस्त जिंदाबाद प्यारे। सुनिएगा मेरी बातों को। कहता है the average weight of three man is increase. तीन आदमी है कोई, देखिए ना, तीन आदमी है कोई, तीन व्यक्ति है, तीन व्यक्ति है, हाँ जी भाई, ये मोटुआ है कोई है, तीन आदमियों का एवरेज वेट चार चार केजी बढ़ गया। सबका वेट बढ़ा है, सबको मिला है, मतलब एवरेज का क्वेश्चन है। ये कब मिला? तो 100, इसमें से कोई एक व्यक्ति, मोटका का वजन है 100 केजी, तो इसको ग्रुप से भगा के किसी दूसरे को लाया गया है, मतलब इसको ग्रुप से हटा देंगे, किसी दूसरे को लाया गया है। तो जब आप इस ग्रुप में आइएगा ना, तो पहले ग्रुप मेंटेन कीजिएगा, पहले ग्रुप मेंटेन कीजिएगा, तो 100 किलो तो मेंटेन कीजिएगा ही कीजिएगा, और उससे ज्यादा आपका वजन जितना भी होगा, आपका वजन उससे ज्यादा जितना भी होगा, आप बांट दीजिएगा, सब में बांटिएगा, सबको दीजिएगा तो खुद को भी दीजिएगा। मतलब आप सबको चार चार केजी बांट रहे हैं, मतलब कि आपने 12 केजी बांटा है, तो 100 तो आप मैनेज कीजिएगा, 12 बांटिएगा, मतलब 112 केजी इस सवाल का सही उत्तर होगा। जब आप एवरेज पढ़ेंगे तो और ज्यादा बेहतरीन समझ में आएगा। अभी तो हम बस सॉल्व करा रहे हैं सवाल। और ये सारी ये, ये टोनू मोनू टोनू मोनू ये सब हम आपके लिए बनाए हैं, वरना ये सवाल तो सिर्फ बिना पेन, ईमानदारी से बताइए, बिना पेन का इस सवाल का सॉल्यूशन है कि नहीं? अजी बिना पेन का है कि नहीं गुरु? बताइए ना। तीन आदमी है, तीनों का वजन चार चार केजी बढ़ गया, कब? जब सौ के लिए सौ केजी वाले को रिप्लेस किया गया। 112 इस सवाल का सही उत्तर होगा, 112 इस सवाल का सही उत्तर होगा प्यारे। आगे बढ़ाऊं कहानी को, देखेंगे मेंसुरेशन का क्वेश्चन है, मेंसुरेशन थ्री डी का। क्या मेंसुरेशन थ्री डी का क्वेश्चन है माय डियर? थकना नहीं है प्यारे। अरे जब मैं नहीं थक रहा हूं तो तुम क्यों थकोगे? जब मैं नहीं थक रहा हूं तो तुम क्यों थकोगे? इस सवाल का सही उत्तर दोगे। क्लियर है प्यारे? मेंसुरेशन का क्वेश्चन है माय डियर। हे मेरे बंधु, हे मेरे प्रभु जी, इस सवाल का सही उत्तर देंगे, इस सवाल का सही उत्तर देंगे।
जी है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे सके? अजी हाँ बताइए ना, है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे सके प्यारे? अजी बताओ यार, मैं थक गया हूं, आप लोग जवाब दो इस सवाल का। टेंशन मत लो, जिन बच्चों से नहीं बन रहा है आपके लिए मैं खड़ा हूं यार। ये तो उनके लिए कह रहा हूं जिनके बैच में पढ़ा रखा हूं, जिनके बैच में मैंने पढ़ा रखा है उनके लिए कह रहा हूं। 72 आंसर दे रहे हैं जी, 72 आंसर दे रहे हैं प्यारे। चलिए बहुत शानदार, लाजवाब है, जबरदस्त, जिंदाबाद है। चलिए प्यारे 72 किसी का आंसर 68 है, बताइए ना। मैं सॉल्व कराता हूं, कंसंट्रेशन बनाए रखिएगा बस, खूब प्रेम से समझेंगे। और इसका पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा टेलीग्राम से, ठीक है। देखिए ना मैं समझाता हूं my dear. सवाल कहता है आपका कि a hemispherical bowl of internal radius 18 centimetre, hemisphere जानते हो जी, कटोरा टाइप का, कटोरा देखे हो ना घर में कैसा होता है जी, कटोरा घर में देखे हैं कभी, ऐसा होता है प्यारे, ऐसा होता है, है ना। देखो कितना शानदार बना दिए हैं, कटोरा देखे हो ना जी घर में, ऐसा ही होता है। क्लियर है प्यारे? अब मेरी बात को सुनिएगा। सवाल कहता है कि इस कटोरे का रेडियस 18 सेंटीमीटर है, इस कटोरे का रेडियस कितना है my dear, 18 centimetre है। इस कटोरे का रेडियस 18 सेंटीमीटर है। क्लियर है? This liquid is to be filled in cylindrical bottles each of radius 3 centimeter. मतलब कि इस कटोरे में जितना भी सूप रखा गया है, जूस रखा गया है, उसको किसी सिलिंड्रिकल बोतल में ट्रांसफर करना है। इसको किसी सिलिंड्रिकल, अभी एक बैच है हमारा उत्तम नगर ब्रांच पे, बैच कोड 1819, और हमारा मुखर्जी नगर बैच कोड 365, 366, 367, 368। mensuration शुरू कर, mensuration पढ़ा रहा हूं। उस बैच से अगर कोई बच्चा देख रहा है my dear, तो तुम इसका जवाब दे दिए होते अब तक, बदमाशी कर रहे हो इसका मतलब। प्यारे मेरी बात को सुनिएगा, एक क्या है, हेमिस्फेरिकल बाउल है, इसका रेडियस कितना 18 सेंटीमीटर।
और इन इसके अंदर जितने भी लिक्विड भरे पड़े हैं सबको एक सिलिंड्रिकल बोतल में ट्रांसफर करना है जिसका रेडियस तीन सेंटीमीटर है। रेडियस तीन सेंटीमीटर और हाइट कितना छह सेंटीमीटर है। मतलब क्या है कि ऐस, इसमें भरा हुआ लिक्विड ऐसे कितने बोतलों में जाएगा, कितने बोतलों में जाएगा। मतलब कि मैं कह सकता हूं कि इसका वॉल्यूम यानी कि वॉल्यूम, इसका मतलब नहीं कि हमको वॉल्यूम बोलने नहीं आता है, ये तो आपके मजे के लिए कह रहा हूं। इसका वॉल्यूम और इस बेलन का वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम और जितने बोतलों में भरा जा रहा है इसका लिक्विड कितने बोतल में भरा जा रहा है प्यारे, तो my dear x से मल्टीप्लाई कर देंगे। इसका वॉल्यूम होता है, हेमिस्फीयर है, मतलब कि दो बटे में three pi R cube, radius कितना है अट्ठारह गुणे में अट्ठारह गुणे में अट्ठारह क्यूब का मतलब बराबर एक्स मल्टीप्लाई में इसका वॉल्यूम क्या है तो पाई आर स्क्वायर, रेडियस कितना है तीन गुणे में तीन गुणे में, हाइट कितना है छह। काटने का तजुर्बा बेहतरीन, अपने ही अपनों का काटते हैं प्यारे, खूब सिखाया हूं my dear, अपने ही अपनों का काटते हैं my dear. समझ पा रहे हो ना मेरी बातों को? अठारह अठारह को काटेगा, तीन अठारह को छह बार में काटेगा, पाई इस पाई को काटेगा, तीन इस अठारह को छह बार में काटेगा, छह गुणे में छह छत्तीस गुणे में दो बहत्तर होगा, यानी कि कुल बोतलों की संख्या कितनी बहत्तर है। इस सवाल का सही उत्तर है। बताओ ना प्यारे, समझ पाए या फिर से समझाऊं? है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जिसको फिर से समझना है? है मेरा कोई प्यारा सा बालक अथवा बालिका जिसको फिर से समझना है my dear? बताएंगे जी, फिर से समझाऊं क्या? फिर से समझाऊं क्या? बोलो ना प्यारे, फिर से समझाऊं? My dear, my dear friend, very good, आगे बढ़ाएं। अगर इतनी सी कहानी समझ में आ रही हो प्यारे तो आगे बढ़ाते हैं my dear. अच्छा सुनिए, इस क्वेश्चन में ना हमारे टाइपिस्ट महाराज थोड़ा सा फूंक के मारे हैं, समझ पा रहे हैं? मतलब कि थोड़ी सी टाइपिंग मिस्टेक बहुत भयंकर है, ज्यादा है, तो आप लोग परेशान मत होइए। इस क्वेश्चन को मैं लिख देता हूं और इसका सॉल्यूशन मुझे नहीं आता है, तो आप सभी से मैं चाहूंगा जितने भी मेरे चैंपियंस इस क्लास को अभी देख रहे हैं, 76 माइनस में 76 minus 90 divided by 5 multiply 24 minus 36 divided by 3 complete divided by 3, हाँ भाई, और इस एक्सप्रेशन का आंसर आपको दीजिएगा, जल्दी आप लोग दीजिएगा, जल्दी से बताओ।
सर आज तो ऐसा कोई क्वेश्चन, मेंस वाले सवाल है सारे, आपको पढ़ा रखा हूं आशीष सिंह राजपूत जी, सारे सवाल टिट्टो आपके क्लास नोट्स का है। मैं तो कह रहा हूं कि क्लास नोट्स उठा के मैच कर लीजिएगा। और यही नहीं, सिर्फ इस, इसी शिफ्ट में नहीं, हर शिफ्ट में आपके क्लास से क्वेश्चन आएगा। मैं अक्सर बैच में कहता हूं जितना तुम मेहनत करते हो ना, उससे ज्यादा मेहनत अभी भी तुम्हारे लिए करता हूं प्यारे। समझ पा रहे हो ना? कंटेंट को कैसे डेवलप करना है, कैसे इंप्रूव करना है, ताकि मेरा स्टूडेंट अगर बीच लाखों की भीड़ में भी खड़ा हो जाए तो प्यारे वो अपने आप को कंफर्टेबल फील करे और दुनिया से आगे अपने आप को फील करे। My dear, एक बच्ची का कहना है कि सर जी फोर आंसर है, लेकिन मैं कहता हूं सर जी गलत आंसर है। एक बच्ची का कहना है सर जी फोर आंसर है, मैं कहता हूं कि गलत आंसर है। अजी इसी का नकल मारोगे? हाँ बताओ प्यारे my dear, कोई तो अपना आंसर दे दो, कोई तो अपना आंसर दे दो। अजी हाँ my dear, मैं सॉल्व कराऊं क्या? मैं सॉल्व कराऊं क्या बताओ प्यारे? है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे? आओ मैं सिखाता हूं प्यारे, मैं समझाता हूं। देखिएगा, बचपन में बोर्ड मास पढ़े हैं क्या? बचपन में बोर्ड मास पढ़े हैं आप लोग? नहीं पढ़े हैं? मैं समझाता हूं my dear, मेरी बातों को सुनिएगा, देखिएगा ध्यान से प्यारे। सुनो ना, सबसे पहले छोटी वाली ब्रैकेट का काम क्रिया करते हैं। अजी हाँ, यहाँ तीन था जी, माफ कीजिएगा अजी भैया, अजी हमको माफ कर दीजिएगा, यहाँ तीन था। सबसे पहले छोटी ब्रैकेट का काम करेंगे तो तीन से छत्तीस को डिवाइड करेंगे, बारह आएगा। चौबीस में से बारह डिवाइड करोगे, माइनस करोगे तो बारह आएगा। बारह को ये तीन डिवाइड करेगा, चार आएगा, यानी कि नाइनटी डिवाइडेड बाई पांच गुणे में चार होगा प्यारे। समझ पा रहे हैं यहां तक मेरी बातों को कि नहीं समझ पा रहे हैं? हम्म, साठ। सवाल क्या है? चौबीस माइनस छत्तीस डिवाइडेड बाई तीन, तो ये बारह होगा। चौबीस माइनस में बारह, बारह को तीन से डिवाइड करोगे तो चार होगा, चार गुणे में पांच। ठीक है भाई, फोर वाले बिल्कुल बिल्कुल माफ कीजिएगा भाई, फोर वाले बिल्कुल सही है। पांच से इस नब्बे को अट्ठारह बार में काटेंगे, एटीन फोर जा seventy two, seventy six minus seventy two, four सही उत्तर होगा। बच्चे कहेंगे आज हमारे मास्टर जी भी खेल गए। अजी हाँ, अगले सवाल का उत्तर चाहिए my dear. अरे इसमें क्या, अगले सवाल का उत्तर दें, चलिए जल्दी से दीजिएगा। एक कमरे की चौड़ाई, ध्यान से देखिएगा, एक कमरे की चौड़ाई उसकी ऊंचाई की दोगुनी, एक कमरे की चौड़ाई उसकी ऊंचाई की दोगुनी प्यारे, और लंबाई के आधे के बराबर है, लंबाई के आधे के बराबर है तो उसके विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए। The breadth of a room is twice the height of height and half of the length. Find the length of the longest diagonal of the room. बताओ प्यारे, है कोई मेरा ऐसा धुरंधर जो इस सवाल का सही उत्तर दे सके? जी। प्यारे सवाल कहता है कमरे की चौड़ाई। My dear मेरी बातों को सुनिएगा, कमरा कह रहा है, आज ही सिखाया था, जैसा टॉप वैसा बॉटम, जैसा टॉप वैसा बॉटम, यानी कि प्रिज्म, यानी कि प्रिज्म। और कोई प्रिज्म कैसा होता है प्यारे? जैसा टॉप वैसा बॉटम। जब कभी कोई बच्चा मेंसुरेशन पढ़ता है तो उसको इस काबिल भी बना देता हूं कि my dear जिस डायग्राम का फॉर्मूला आज तक इस हिंदुस्तान क्या पूरे विश्व में किसी किताबों में नहीं छपा हुआ है, जिस डायग्राम का फॉर्मूला किसी किताबों में नहीं मिलेगा, अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसके बैच में मेंसुरेशन पढ़ा रहा हूं तो यहां कमेंट बॉक्स में जवाब दे देना प्यारे। क्या तुम्हें इस काबिल बनाया कि नहीं बनाया कि जिस डायग्राम का फॉर्मूला, मैं कहता हूं पूरा गणित फॉर्मूला फ्री है, लेकिन इतना कॉन्सेप्ट आपका डेवलप है कि अगर किसी का फॉर्मूला नहीं बनाया गया किताबों में, उसका भी आप जवाब दे सकते हैं। My dear मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। क्यूबॉइड, क्यूबॉइड का डायगोनल निकालना सिखाया हूं, क्या होता है? डायगोनल की लंबाई होती है प्यारे under root L square plus B square plus H square, under root L square plus B square plus H square. लेकिन तुम्हारा सवाल कहता है, तुम्हारा सवाल कहता है my dear कि जो उसकी बेस है, मतलब ब्रेथ है, मतलब उसकी जो चौड़ाई है प्यारे, उसकी जो चौड़ाई है वो तो है ही, लेकिन सवाल कहता है उसकी चौड़ाई लंबाई का आधा है। लंबाई का कितना है? ऊंचाई की दोगुनी, यानी कि ऊंचाई तुम्हारा बी बाई टू और लंबाई का आधा है, लंबाई तुम्हारा टू बी हो जाएगा। अगर तजुर्बा बेहतरीन हो प्यारे, अगर तजुर्बा बेहतरीन हो my dear, तो इसका स्क्वायर करोगे, टू बी का स्क्वायर कितना हो जाएगा प्यारे? फोर बी स्क्वायर हो जाएगा। बी का स्क्वायर क्या होगा? तो सिर्फ बी स्क्वायर, और इसका स्क्वायर क्या होगा my dear? तो B square by four. Fraction का ऐड करने आता होगा अगर आप ssc की तैयारी कर रहे हैं। क्लियर है my dear? ये सारी बातें मैं अक्सर सिखाते रहता हूं कि जब भी कभी घर पे टाइम मिले ना प्यारे, छोटे भाइयों बहनों की किताबों को उठा लो, जहां कहीं भी फ्रैक्शन का ऐड दिखे ऐड करने लग जाओ। अगर तजुर्बा बेहतरीन है, फ्रैक्शन का ऐड करने आता है प्यारे।
तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा sixteen plus one, sorry sixteen plus four कितना, twenty plus one twenty one, twenty one B square upon में फोर यानी कि root twenty one B by two. इस सवाल का सही उत्तर सुनीता कुमारी का बिल्कुल सही आंसर है। समझ पा रहे हो? ये सीजीएल मेंस का क्वेश्चन है। अगर आप वहां पे बैठ रहे हैं तो आपको वहां पे फ्रैक्शन का ऐड करने के काबिल हो नहीं देखना चाहता है। आपको सत्तर अस्सी हजार की नौकरी मिल रही है, समाज में रेपुटेशन मिल रहा है और अच्छी खासी शादी ब्याह होगा, बढ़िया मेहरारू, बढ़िया फॉर्च्यूनर मिलेगा, तो इतनी काबिलियत होनी चाहिए प्यारे। समझ पा रहे हो? कंफर्टेबल है my dear? तो अगले सवाल के उत्तर देने के लिए तैयार हो जाइए। है मेरा कोई ऐसा धुरंधर जिसको इस सवाल में कोई दिक्कत आई हो प्यारे? अगर कोई ऐसा स्टूडेंट हो जिसको इस सवाल में कोई परेशानी हो my dear, तो अगले सवाल पे चलते हैं। नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अगले सवाल का सही उत्तर चाहिए। बड़ा ही बेहतरीन सा सवाल है। अगर कोई बच्चा ऐसा है जिसके बैच में अलजेब्रा पढ़ा के आया हूं, दिल पे हाथ रख के कहना क्या है तुम्हारे क्लास नोट्स का क्वेश्चन नहीं है। ये सवाल सीजीएल मेंस 2022 का आया हुआ क्वेश्चन है। और शिफ्ट बता दूं, 3 मार्च 2023, अभी होली के टाइम पे जो मेंस का पेपर हो रहा था, क्या है तुम्हारे क्लास नोट का क्वेश्चन है कि नहीं है प्यारे? अब हम कहानी को खत्म करने के कगार पे आ गए। क्वेश्चन नंबर 25, आज के सेट के 5 क्वेश्चन और बच रहे हैं। इसमें से 90% क्वेश्चन आपको ऐसा दिखाया कि आपके डायरेक्ट क्लास नोट्स का क्वेश्चन था। अक्सर कहता हूं कि सिर्फ क्लास नोट्स को फ्रीक्वेंटली रिवाइज करो, जितना ज्यादा कैपेसिटी है, कुछ उससे बाहर नहीं है प्यारे। समझ पा रहे हैं my dear? कुछ भी उससे बाहर नहीं है। चलिए इस सवाल का सही उत्तर देंगे। वेरी गुड, सी ऑप्शन बिल्कुल लाजवाब, बिल्कुल सही आंसर है आपका परमजीत जी, लाजवाब, भौकाल मचा दिए हुए हैं आप। हमारे बैच में नहीं हुआ है ऐसा क्वेश्चन, आपके बैच में हम अरिथमेटिक पढ़ा रहे हैं, आपके बैच में कहां से हो जाएगा। इसीलिए तो कहता हूं अगर कंप्लीट मैथ्स पढ़ना है ना, हमारा खूबसूरत सा एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए पैरामाउंट लाइव, और वहां पे मैथ्स का बैच परचेज कर सकते हैं। और अगर आपकी इच्छा हो तो हमारे इंग्लिश और रीजनिंग के भी डेमो को देख के आप पढ़ सकते हैं कंप्लीट चीजें हमारे यहाँ। देखिएगा my dear, मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि एक बार इस एक्सप्रेशन को मैं आपके लिए यहां लिख दूं प्यारे, गौर से देखना, वन प्लस एक्स इंटू में one plus x square into में one plus x to the power four into में one plus x to the power eight है प्यारे, one plus x to the power eight है, और लास्ट में एक टर्म है वन माइनस एक्स, लास्ट में एक टर्म है one minus x. My dear, इस देखिए ना एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन में मल्टीप्लाई वाले टर्म को या किसी को भी अगर आगे पीछे करते हैं तो ख्याल ये रहना चाहिए कि उसके जस्ट पहले का साइन नहीं बदलना चाहिए। क्लियर है? तो इस वन माइनस एक्स को अगर मैं उठा के यहां ले आऊं, जरा गौर से देखोगे ए माइनस बी इंटू में ए प्लस बी, क्या मैंने ये नहीं सिखाया a square minus b square होगा, तो वन के ऊपर पावर टू चढ़ाओ या ना चढ़ाओ बात बराबर है।
फिर a माइनस बी इंटू में a प्लस बी क्या होगा, a square minus b square होगा, फिर a माइनस बी इंटू में ये प्रोसेस चलता जाएगा। अगर तजुर्बा होता तो आप डायरेक्ट कहते sir ji last term one plus x to the power eight है, then your answer will be one minus x to the power six. ये आपके अलजेब्रा का क्वेश्चन है प्यारे, आपके क्लास नोट्स का क्वेश्चन है माय डियर। क्वेश्चन नंबर 112 के आसपास देखिएगा, ये क्वेश्चन आपका मिल जाएगा। क्लियर है? अगर कंफर्टेबल है तो कहानी को आगे बढ़ा दूं, तो मेरी बातों को ध्यान से सुनना माय डियर। सिमिलरिटी कितने बैच में पढ़ाया है प्यारे, सिमिलरिटी कितने बच्चों को पढ़ाया माय डियर? सिमिलरिटी का एक बड़ा ही बेहतरीन सा कॉन्सेप्ट है, अगर आपने पूरा सिमिलरिटी मेरे से पढ़ा हो तो। मैंने बताया था कि सिमिलर ट्रायंगल के कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो का स्क्वायर होता है उसके एरिया का रेशियो। दो ट्रायंगल है जिसके एरिया का रेशियो कितना है, 196 और 625। 196 और 625 उसके एरिया का रेशियो है। तो माय डियर सवाल क्या कहता है, उसके साइड का रेशियो क्या होगा? उसके साइड के रेशियो का, उसके साइड के रेशियो का स्क्वायर ही तो बना है। उसके साइड के रेशियो का स्क्वायर ही पावर टू उठ के इधर आएगा, स्क्वायर रूट बना देगा। 14 ratio 25 will be the correct answer. शाबाश मेरे। तो माय डियर मेरी बातों को सुनिएगा प्यारे। अगला जो दो क्वेश्चन है ना आपको घर से सॉल्व करके लाना है, दो तीन क्वेश्चन। ये परसेंटेज का सवाल है प्यारे, परसेंटेज में कराया हुआ क्वेश्चन, ये आपका होमवर्क है, ये आपका होमवर्क है माय डियर, है ना। और ये भी आपका होमवर्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन पाइप एंड टंकी का है प्यारे, हाँ आपका होमवर्क है। ये भी हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन है, आपका होमवर्क है माय डियर। ये क्वेश्चन आप हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करके सॉल्व कीजिएगा। मेरी बात को ध्यान सुनिए। फिर हमारी देखिए, जिन बच्चों को, जो हमारे ऑफलाइन बैच के स्टूडेंट, उनको पता है सुबह नौ से रात के ग्यारह बज गए, आपके सामने घड़ी है और आपके सामने मोबाइल फोन है, क्लिक करके देखिए रात के ग्यारह बजने वाले हैं, दो तीन मिनट कम होगा। माय डियर लगातार सिर्फ इस बात के लिए मेहनत चल रही है कि संकल्प 2024 हमारा खराब न जाए। 2024 में मेरे जितने भी चैंपियंस हैं प्यारे, मुखर्जी नगर का पोस्टर बॉय बना के छोड़ूंगा आप सभी को मैं। तो उम्मीद करता हूं कि कल फिर हमारी मुलाकात रात के साढ़े नौ बजे इसी खूबसूरत सी हवेली पैरामाउंट लाइव पे होगी। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिएगा, स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय Bharat, take care, good night to all of you. नमस्कार है सभी को, love you all my dear, thank you so much.